हेलो एवर्डिवन वेलकम अगेन लर्ण विद दिदिमन बचों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास एट चेप्टर नमबर वन और हमेशा की तरह बिना वक्त गवाएं चलिए स्टार्ट करते हैं कुश्चन नमबर वन खबैर और बोलन क्या हैं? खबैर और बोलन क्या हैं? दर्रे हैं और यह कैसे दर्रे हैं? यह खबैर और बोलन वो प्रमुक दर्रे हैं जो प्राचीन समय में विदेशियों का भारत भूमी में आगमन का मार्ग था खबैर और बोलन हमाले छेतर के वो प्राचीन दर्रे हैं जो विदीशियों का भारत भूमी में आगवन का मार्ग बना, है नो, चलिए, नए कोशन देखिए, संपूर्ण भारत को मुख्य तह कितने भौगोलिक भागों में विभक्त किया गया है, तो देखिए, उत्तर पूर्वी परवतिय प्रदेश, जो हमारे मुख्य तह हिमाले प्रशंक लाए हैं, है न, गंगा का मैदान, गंगा यमना, जो नदियों का मैदान बना हुआ है, वो क्या है, गंगा का मैदान, कहा गया है, तटिये मैदान, जो समुद्र तटिये छेतर हैं, मुख्य तर, वो तटिये मैदान छेतर हैं, है न, और दक्षिन का जो तक फैला जो हुआ है वो धार का मरुस्तल है ना और अंतिन दीप समुह जैसे अंडवान निकोबार और लक्षे दीप समुह जो है भारत की ये मुख्य भौगवालिक आधार पर वरिक्रत भाग है ठीक है चली ने कोशन देखिए भारत के उत्तर पश्चिम में कौनची परव परवर्शंकला है इस्तित हैं तो कौनची परवर्शंकला है इस्तित हैं किर्थर सुलेमान और हिंदूकस परवर्शंकला है इस्तित हैं ने कोशन देखिए विश्व की सबसी उची वे नवीनतम परवर्शंकला कौनची है विश्व की सबसी उची वे नवीनतम परवर्श परवश्रंकला कौन सी है तो हम सभी जानते हैं हिमाले परवश्रंकला है वो वले से उत्पन परवश्रंकला जो नवींतम परवश्रंकला भी है इसे की सबसे नवींतम परवश्रंकला कौन सी है हिमाले परवश्रंकला और हिमाले जो परवश्रंकला है हिमाले और हिंदू कर पर्वशंकला भारत में वर्सा करने में साहिक हैं और साइबेरिया से आने वाली थिंडी हवाँ से यह हमारी रक्सा करती है ठी हमाले हमाले की वजह से जो बांसुनी वर्सा की होती है Says हिमाले ना होता, तो साइव एरिया से जो ठंडी हवाय आती हैं, वो इस छेत्रों को सीत मरुस्थल में तब्दीर कर देती, तो यहां किसी देश के पनपने जैसी इस्थितिया नहीं होती, तो हिमाले परवशंकला हमें इतना, जो हमारा देश विक्सित हो रहा है, उसका एक ब अराकान दोमा की पहाड़िया हैं, कौन सी? उत्तरपूरों में जो अराकान दोमा की पहाड़ियां जो हैं, जो पश्चिम यानमयार में बंगल खाड़ी के तड़ के साथ हैं, वो हमाले से मिल जाती हैं, तो चलिए, नएक कुश्चन देखिए, उप महाद्वीप किसे कहा जाता है, उप महाद्वीप किसे कहा जाता है, यानि सब कंटिनेंट किसे कहते हैं, किसे कहते हैं, वहाद्वीप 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 किसे कहते ह यह हर दिशा में अभीत और रुगम हो गया है और यह पूरिश महादीफ चेक प्रिकार से कटा हुआ हिमाले चेतर की वज़े से कभी समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरा इसका जो दक्षिन हिस्सा है प्राइदीपी जो पठा रहे हो कैसा है वह प्राइदीपी इस्तिती यानि तीन पिकार से जल से घि crush हुआ है तो उसको क्या कहेंगे फ्राइदीपी विश्तार है तुझंद भारत वाषटिक सामिक पैनिंसूलर एक्स्टेंशन है फ्राइदी प्यशन के ओंदेखे के भारत छेत्रफल की द्रश्ती शेविस्व का कौन सा देश्य थाइखर १ शेत्रफल की देश्टी से विश्व का कौन सा देश है तो देखिए भारती जो है शेत्रफल की देश्टी से सात्वा देश है और जन्संख्या की देश्टी से हम सभी जानते हैं यह दूसरे सबसे बड़ा देश है यहाँ पर विश्व की 17.5% लगबग जन्संख्या रहती है कितना विश्व की लगभग 17.5% जन्सन क्या यहाँ पर निवास परती है, चलिए, नेक कुशन देखें, भारत की मुख्य भूमी का अक्छांसिय विस्तार कितना है, तो कितना है, यह आपका है, 8 डिग्री 4 मिनिट उत्तर से 37 डिग्री 6 मिनिट उत्तर तक, कहां से, भारत की मुख्य भूमी का अक्छांसिय विस्तार है, तो हमारे भारत देखी जो देशांसिय भूमी का अक्छांसिय विस्तार है, वो 68 डिग्री 7 मिनिट पूर्व से, सत्यानमे डिग्री 25 मिनिट पूर्व तक है, कितना है, 68 डिग्री 7 मिनिट पूर्व से, सत्यानमे डिग्री 25 मिनिट पूर्व तक, ऐसी स्थिते में क्या होगा, आपको पता है, देशांतर ये जो विस्तार है, उसके आधार पर हमारे यहां पर समिन निर्धारन किया जाता है, कि लगभग 39 डिग्री का डिफ्रेंस हमारे देशांतर ये विस्तार में है, जिसकी वज़े से 2 घंटे का अंतर यहां पर हो जाता है, समय का 2 घंटे का अंतर आपके जो पूर्वी और पश्यमी भारत हैं, उनके बीच में पाया जाता है, चलिए, नएक कुश्यन देखिए, भारत का छेत्रफल कितना है, भारत का जो छेत्रफल है, वो कितना है, तो भारत का जो छेत्रफल है, वो 32.9 लाक वर्ग किलोमीटर है, भारत का छेत्रफल 32.9 लाक वर्ग किलोमीटर में भारत देश फैला हुआ है, नेक कुश्यन देखिए, भारत का उत्तर से दक्षन तक क कितने किलोमेटर तक विस्तार है भारत का उत्थर से दक्षण तक कितने किलोमेटर तक विस्तार है तो देखिए 3214 किलोमेटर है 3214 किलोमेटर विस्तार है भारत का 3214 किलोमेटर विस्तार है कहां से कहां तक जम्मु कस्मीर से कन्या कुमारी तक यह जो भारत की मुख्य पश्मीर से कन्या के मारी तक कितनी लंबाई में भारत फैला हुआ है 3214 किलो मीटर लंबा है ना नहीं क्वेशन दिखिए भारत का पूर्व से पस्चिन कितने किलो मीटर तक विस्तार है तो वह है 2933 किलो मीटर तक कहां से अरुणाचल प्रदेश से गुजरात छेतर तक ये फैला हुआ है 2933 किलो मीटर पूर्व से पस्चिन तक हम भारत देश फैला हुआ है अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक चलिए नहीं क्वेशन दिखिए भारत का सबसे बड़ा है सबसे चोटा राज्य कौन सा है भारत का सबसे चोटा राज्य कौन है गोवा है भारत का सबसे बड़ा राज्य राज्य राजिस्थान वे भारत का सबसे चोटा राज्य गोवा है नेक कोशन दिखिए भारत में कितने राज्य वे केंद्र प्रसासित प्रदेश हैं भारत में 28 राज्य वे 8 केंद्र प्रसासित प्रदेश वर्तमान में है भारत में वर्तबान में 28 राज्जेव आठ केंदर प्रिसासित प्रदेश हैं और भारत की राज़जानिया हम सभी जानते हैं दिल्ली है चलिए नेक कॉइस्चन को देखे हिमाले परवर्षंकला को कितने भागों में मुखेता वर्गी करत किया गया है हिमाले परवशंकला को कितने भागों में मुक्यता वर्गी करत किया गया है तो देखिए हिमाले जो परवशंकला है उसको मुक्यता तीन भागों में वर्गी करत किया गया है जो भारत की और जो छेतर है वहाँ पर सिवालिक परवशंकला ये मानी जाती है और उसके बाद मद्धे हिमाले आ जाता है जिसको हिमाचल भी कहते हैं और फिर व्रहत हिमाले आता है जिसको हिमाद्री भी कहा जाता है क्या सबसे पहले सिवालिक के पहड़ियां या सिवालिक परवशंकला हैं फिर मद्य हिमाले परवर्ष रंकला हैं जिसको हिमाचल परवर्ष रंकला ही भी कहा जाता है और उसके बाद व्रहत हिमाले अत्वा हिमाद जी छेद्र आता है ठीक है अब जब हम हिमाले परवर्ष रंकला की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए भारत के उत्तर और उत हिमाले परवर्शेणी जो है आंद्र प्रदेश तथा जक्षण दिसा में मुर्का पूर्व उत्तर की जो असम्यान मार परवर्शेणिया है पठकोई और नागा पाड़ियों से मिल जाती हैं हिमाचल हिंदमासागर से आने वाली आद्रहों से हमारी वर्षा कराने में सहिक होता है यह उत्तर भारत की सदा नीरा जो नदियों का उद्गम इस्थाले सदा नीरा मतलब जो सदा बैती है जैसे गंगायमना जो है उनका उद्गम इस्थाल भी हमाचल हिमाले प्रवर्शंक और हमने class 7 में भी पढ़ा था यहाँ पर ऐसे छेत्रों में कौन से फ़स्दे होती है जो आलन छेत्रेंक हाँ पर पर चेट्रे में रहें देक्न हम फ़ालों बजू उतले यह उतलते हैं दिए नारे ह्षेत्रत दाते ह Sin के दन लवस्ब कॉअщее जल और वनसंपदाएं, वनसंपदाएं भी औस धियां भी आती है न, तो जल और वनसंपदाएं यहां पर मुख्य निरबढता है आजी विका का, ठीक है, चलिए, नेक कोशन देखिए, भारत के किस छेत्र को भारत का अनवंडार कहा जाता है, तो किसको कहा जाएगा, गंगा कि मैदानी भाग को कहा जाएगा, क्यों कहा जाएगा, क्योंकि आपको पता है, यही भारत का सबसे उपजाओ छेत्र है, इसलिए यहां पर सरवादिक क्रिष्ट भी होती है, और यही कारण है कि यहां सरवादिक जनगनत भी है, यानि सरवादिक जो जनशंग के वाला जो भारत के गंगा यमिना के मैदानी भागों को किन भागों में विवक्त गिया गया है भारत के गंगाईमना के मैदानी भागों को किन भागों में विवक्त लिया गया है तो दिखिए हमने क्लास 7 में पढ़ा था कि इनको चार भागों में विवक्त लिया गया है बांगर, खादर, तराई और भावर बांगर, खादर, तराई और भावर वहां पर पानि अब नहीं जाता है, तो वहां पुरानी जलोड मिट्टी है, जो जलोड मिट्री लाए गई गई थी वह तो वो जाओतो है, तो ऐसी स्थिति में उसको क्या कहा जाएगा वो बांगर चेत्र है, वो कैसा है? मैदान का बांगर छेतर है और जहां नई जलोड मिट्टियां आती है जैसे ही जहां बार छेतर है तो वहां पर क्या है पानी बार बार नई मिट्टी लेकर आता है तो उस छेतर को क्या कहा जाता है उसको खादर छेतर कहा जाता है और ऐसे छेत्र जहां दल्दली मैदान पनब जाते हैं जहां पर दल्दल पनब जाते हैं दल्दली मैदान होते हैं उनको क्या का जाता है तराई प्रिदिस का जाता है और भावर क्या है भावर जो हिमाले के आपको पता है हिमाले से ये मैदान निर्मित हो रहे हैं भारत के अ जाता है उसमें तो ऐसी जमीन को क्या कहा जाता है भावर छेत्र या भावर मैदानी भाग कहा जाता है चलिए ने कोशन देखें भारत में खनीजी संपदा का भंडार किस छेत्र को कहा जाता है भारत में खनीजी संपदा का भंडार किस छेत्र को कहा जाता है तो हम सभी जानते हैं प्रायदीपिय पठार छेत्र जो है उसको इसमें बहुत मात्रा में खनीजी संपदाईं पाई जाती है उसमें बहुत ज़ त्रुजा का रूप है ये प्राईदीपय पाथार और डख्षण पाथार इसकен भारत का प्राईदीपय पाथार भी कहते हैं सहयाद्री क्या है फ्रहत प्राईदीपय पाथार कलए हर शेते हैं पश्चिमे घाट की पहाडियां है और यह पश्चिमे घाट की जो पहाडियां है इन्हीं को क्या कहते हैं? सहयाद्री कहा जाता है. पश्चिमे घाट की जो पहाडियां हैं उनको क्या कहा जाता है? सहयाद्री कहा जाता है. नेक कुश्चिन देखें. नीलगिरी और अन्नमलाई परवत भारत के किस भाग में इस्तित हैं? तो देखिए भारत के दक्षण हिस्सें में इस्तित हैं और प्रायदीपय पठार के भी दक्षण भाग में इस्तित हैं आराबली परवर्शंकला जो है विश्वे की सबसे पुरानी परवर्शंकला है, चलिए, नैक कुश्चन देखिए, दक्कन का पठार वे छोटा नागपूर का पठार किस छेत्र में इस्थित है, दक्कन का पठार वे छोटे नागपूर का पठार है, वो किस छेत्र में इस के साथ इस मैप को भी देखते हैं इस मैप में देखें ये क्या है सत्थपुर्ण स्थेमिया यह जो हिस्सा है आपका यह जो हिस्सा है यह क्या है प्रायदित्य पठारी छेट्र है यह जो तठीय भाग है कौनशा है देखे इस प्रकार इनको भारत को अलग अलग छेत्रों में बांटा गया है अन्नम अलई और नेलगरी की परवर्षन कला आएं ये रही दकन का पठार का है दकन का फठार यहाँ पर है ठीक है चलिए नएक कोश्चन देखिए दक्कन के लावा पठार की उपजाओ भूमी किस फसल के लिए सरवादिक उप्योगी मानी जाती है और सबसे कठोर भूतिक प्रदेश भी है दक्षिन का जो प्राइदी पर पठार है भारत का सबसे बड़ा और सबसे कठोर भूतिक प्रदेश भी है चलिए नेक कुश्चन देखिए अंडमान निकोबार दीप समहु में कितनी दीपों का समहु है कितनी दीप है इसमें 247 दीप हिस्तित है देखे एक उत्तरी दीप समहु जो है वो क्या कहलाता है अंडमान दीप सम Kollegin कहलाता है और देखचन दीप समहु वो क्या कहलाता है नीकोबार दीप समहु और इन दोनों को मिलाके क्या कहता है इसको अंडमान नीकोबार दीप समूँ, उत्री दीप समूँ, अंडमान दक्षन दीप समूँ, नीकोबार दीप समूँ, और इन दोनों को मिलाके अंडमान नीकोबार दीप समूँ कहलाता है और इसमें कितने दीप हैं टोटल? 247 दीप ह भारत का एक मात्र सक्रिय ज्वालम की किस इस्थान पर इस्थित है तो हम सभी जानते हैं अंडमार की बैरन दीव पर आज भी भारत का जो एक मात्र सक्रिय ज्वालम की किस इस्थान पर इस्थित है तो हम सभी जानते हैं अंडमार की बैरन दीव पर आज भी भारत का जो एक म दक्षणतम बिंदू कहा स्तित है? देखे यह भारत का दक्षणतम बिंदू कूंचरा है,भारत की मुख्य भूमी दक्षण बिंदू कांसा है? कन्या कुमारी है लेकिन भारत का दक्षणतम यानि उससे भी नीचे कोई दीबिसम जahu है वो कौनसा है मुख्य भूमी का दक्षण तम चेत्र पूछा जाए, तो हम क्या कहेंगे, कन्या कुमारी कहेंगे, भारत का जो मुख्य भूमी का दक्षण तम बिंदू है, वो कहा है, कन्या कुमारी है, लेकिन भारत का दक्षण तम बिंदू, जो क्या है, वो निकुबार का इंदरा यह बात अलग है कि लक्ष दीप के साब्दिक अभी प्राय को अगर देखें तो लक्ष दीप का अर्थ क्या होता है लक्ष यानी लाक यानी एक लाक दीपों का जो समूँ है वो क्या गया लाएगा लक्ष दीप समूँ लेकिन इसमें किवल 36 दीप ही इस्थित हैं लक्ष दी दुर्गम इलाकों में रहने वाले जन्व सुमदाय को किस शेरिया, नागा, मिरी, आदी, डाफला, ये सभी क्या हैं? ये जन्जातिया हैं. गौंड, भील, संथाल, ओराम, सहरिया, नागा, मेरी, आदी, डाफला ये सबी क्या हैं? जन जातियां हैं और ये दुर्गम इलाकों में मुखे था पाई जाती हैं देश की जो अधिकतर जन जाती है जो अबादी है वो कहां पाई जाती है? विंध्या चल, सत्पुरा, मेकाल, छोटा नागपुर और सहयाद्री की जो पाड़ियां और वन्चेत्रें यहां पर ये सरवाधिक पाई जाती हैं चलिए, नेक कुश्चन देखें भारत में जन गन्ना के अनुसार बारत में 2000 की जन गनना के अनुसार बारत में कितनी भासाएं और मातर भासाएं बोली जाती हैं यहां पर 122 भासाएं और 234 मातर भासाएं बोली जाती हैं देखें इसमें जो important बात यह है कि मात्र भासा क्या होता है मात्र भासा वो भासा है जो किसी व्यक्ति के बच्चमन में उसकी मां के द्वारा मां से बात करने के लिए जो इस भासा का उप्योग किया गया वो उस व्यक्ति के मात्र भासा कहला दी है किसी व्यक्ते की मात्रभासा वो भासा है जिसमें वो बच्चपन में अपनी माता उससे बात, जिस भासा में बात करती है, वो भासा उसकी मात्रभासा कहलाती है, ठीके? तो हमारे यहाँ पर कितनी मात्रवासा हैं? 234 मात्रवासा हैं और 122 भासाएं हैं. चलिए. Next question देखिए. भारत में कितनी भासाओं को समवेधानिक दर्जा दिया हुआ है? भारत में हम सभी जानते हैं 22 भासाएं हैं जिनको समवेधानिक दर्जा प्राप्त है. भारत में 22 भासाओं को समवेधानिक दर्जा प्राप्त है. और जब भारत की जणगन्ना की बात करते हैं तो हमें पता होना चाहिए जो हमारी जणगन्ना के अनुसार जो हिंदू धर्मा परतिसत है। सरवादिक 78.8% हिंदू छेत रहें ठीक है चलिए इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाम क्लास एट का चैप्टर नुबर टू और जैसा की हम हमिशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते हैं कोशें नमबर 1 तो सले किरिेAST करिए राज़िस्थान एकिकर्ण चैपूर कितनी रियासतों में विवक्त था राज़िस्थान का जोता। पूरे राइस्थान का निर्मान हुआ था चलिए नहीं कोशन देखिए राजिस्थान को भौगौलिक आधार पर कितने भागों में विभक्त किया गया है तो कितने भाग है थार का मरुस्थाल, अरावली परवर्शंकला जो इस्विकी सबसे प्राचिंतम परवर्शंकला भी है परवि मैदान और दक्षिन परवि पठार शेते, और दक्षिन परवि पठार चेते को क्या रहता है हाड़ती का शेत्र भी मैप से देखते हैंGo गंघायमन चेतındaki का रहता है वो उसका ही एक भाग है यह मैदान यह आपके अरावदी पर वशंगला होगी और यह आपका मरुस्थलिये छेत्र हो गया इस प्रिकार यह चार भागों में हमारे राईस्थान के जो भागोलिक अधार पर चार भागों में भक्त किया गया है चलिए ने कोशन देखे थार का मरुस्थलिये भाग राईस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है थार का मरुस्थलिये भाग राईस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है तो देखे राईस्थान के 12 जिले हैं उसमें मरुस्थलिये भाग फैला हुआ है जिसमें राईस्थान के जो थार का मरु 61% भाग इसका यहां पर फैला हुआ है चलिए मैं कुश्चन देखी विस्व का धनी मरुस्थल किसे कहा जाता है तो देखिए इसका आंसर तो आपके उनीशी कुरूप से पता है थार के मरुस्थल को क्योंकि हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं थार का मरुस्थल क्यों धनी कहा जाता है क्योंकि अन्य जो मरुस्थल छेत्र हैं इसके बारे हमें पहले भी बात की है कि अन्य मरुस्थलों के तुलनात मत यहां पर इतनी स्थित्यां प्रतिकूल नहीं हैं प्रतिकूल इस्थित्या नहीं हैं जितनी की और मरुस्थलों में ह पर यहाँ पर जादा जन घनत हैं यहाँ जादा सुवीद आये हैं तो इस वज़े से इसको धनी मरुस्तल कहा जाता है यह छेत्र क्या है जंसंक्या में भी बहुत है और आइस्थान का जो 40% जंसंक्या है वो इसी छेत्र में निबास करती है चलिए नहीं कुशन देखें भार भारतिये महामरुस्तल यानि ग्रेट इंडिया डैजर्ट किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाता है बार्ड मेर जैसल मेर विकानेर की मरुस्तल यह भाग को भारतिये महामरुस्तल या ग्रेट इंडिया डैजर्ट कहा जाता है बार्ड मेर जैसल मेर विकानेर में मरुस्तल यह भाग जो है उसको Great India Desert कहा जाता है इस छेत्र में बालु का इस्थूप जिसे हम धोरे भी कहते हैं यानि रेत के टीले ठीक है बालु का इस्थूप या धोरे या फिर रेत के टीले यह क्या होते हैं जो हवा के साथ अपना इस्थान भी बजल लेती हैं और इस छेत्र में मरुस कौन सा है तो हम सभी जानते हैं रोहीडा जो है वो राज्यवरक्ष खेजड़ी है यह जो व्रक्ष है यह भी मरुस्थलिय वनस्पति के उसमें आता है ठीक है चले नया कुशन देखिए राइस्थान के मरुस्थलिय छेत्र में पाई जाने वाली प्रमुक घास कौन सी है तो कौन सी है कैर अंक थोर लाना फोग आरणा यह क्या है यह प्रमुक जाडिया है जो इस चेत्र में पाई जाती है कौन-कौन सी कैर हो गई आक, थोर, लाना, भोग, आरणा यह सभी क्या प्रमुक जाडिया है जो इस चेत्र में पाई जाती है चारी कुशन देखिए इंद्रा गांदी नहर परियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है इंद्रा गांदी नहर परियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है? तो किसने दिगा, सतलन नजजी का जो पानी है वो राइस्थान में इंद्रा गांदी नहर पडियोजना के दोरा लाया गया है ताकि जो पश्चिमी मरुस्थलिय छेत्र है, उसका मरुस्थलिय विस्तार ना हो और वहाँ पर भी सिचाई के साधन विक्षित किये जा सके इसलिए इंद्रा गांदी नहर पडियोजना प्राःडम की गई थी और जो और सतलन नजजी का जल लेकर आती है नएक क्वेस्टान देखिए राइस्थान के कितने प्रितिस्त छेत्र में आराबली परवर्ष रंकला फैली हुई है तो लगभग 9,000 प्रितिस्त में आराबली परवर्ष रंकला इसतंगी ए हना और यह दक्षिड में गुजरात के खेड ब्रह्मा से गुजरात राज्या है उसका खेड ब्रह्मा छेत्र है वहां से उत्तर में दिल्ली तक ये 600 बाण में 692 किलोमेटर लंबी है ठेक है और अरावडी छेत्र राजिस्थान का सबसे मुँचा छेत्र है जो राजिस्थान को पूरी और पच्छिमी राजिस्थान में विभख्त करता है चलिए नेख कोशन देखी राजिस्थान की जीवन रिखा किसे कहा जाता है राप जी परवशंकरा को ही राजिस्थान की जीवन रिखा का जाता है उसका कारण क्या है, ये माँशुनी पवनों को रोकता है जिसे दक्षणिय प्ूर्वी राजिस्थान वर्षा मी जहाँजता मिलती है ये पहशिम भाग में मरुस्तली दतार को रोकता है इस वाज़े से पूर्वी जो राजिस्थान है वो मरुस्तली छेतर नहीं है, बहुत सी नदियों का ये उद्गम इस्थल भी है, या अनेक प्रकार की जड़ी बूर्टियां और खनीशन साधन भी पाई जाते हैं, तो राजिस्थान के लिए वास्टविक्ता में एक जीवन गुरु सिखर है, गुरु सिखर जो 1722 मीटर है और शिर्वी जिले में इस्थित है, गुरु सिखर जो चोटी है, औरवली परवेशनक्ला की सबसी मुची चोटी है राजिस्थान में, और ये 172722 नदी का विस्तत मैदानी चेत्र का इसा है तो यह है गंगा के मैदान चेत्र का देखें राइस्थान का जो पूरी मैदान है वो चंबल बनास बान गंगा वे साहिक नदियों से बना हुआ है उनके मैदानों से बना हुआ है राइस्थान का जो पूरी मैदान चेत्र है वो किस मैदानों छेत्र की बात करते तो हमें पता है कि यहां जन गनत्व सरवादिक होता है जब राइस्थान का यह जो छेत्र है मात्र 23 पृतिसत है और इसमें जो जन्संख्या है राइस्थान की 40 पृतिसत जन्संख्या इसी छेत्र में निवास करती है तो यह राइस्थान का भी स दरवादिक जनगनत्व का भी छेत्र यह है, सरी नहीं क्यूशन देखें, उत्खात भूमी या बैड़लेंड टॉपलोजी किसे कहा जाता है, देखें उत्खात भूमी क्या है, अपर्दन के कार्ण बनी उबर खावर भूमी, जिसे बीहर या डांग छेत्र भी कहा जाता है, आपने बहुत सारी जगे दिखा होगा, चंबल के बीहर और डांग छेत्र, जहां मुवीज के अंदर दिखाया जाता है, डाकू रहा करते हैं, चंबल के बीहरों में, डाकू रहा करते हैं, आज भी सुनने को आता है, अपर्दन के कार्ण बनी जो उबर खावर भूमी है, ये बीहर या डांग छेत्र कहलाती है, और जब हम इसकी बात करें, तो ये बैडलेंट टॉपलोजी है, जो सबसे ज़्यादा जो इस छेत्र है, ये छेत्र चंबल नदी के सहारे, कोटा से धौलपूर तक विस्तरत है, ये कहां पर है, चंबल घाटी के सहारे, मैंनो साथ सा चंबल का जो बीहर चेत्र है, वो कोटा से धौलपूर तक फैला हुआ है, एक क्योशन देखिए, राइस्थान के किस छेत्र में माही का मैदान इस्तित है, तो राइस्थान के देक्षणी भाग में, बांसवाड़ा जो प्रताबगर जिलों में, माही और साहिक नदियों द चलिए, नेक क्योशन देखिए, चपन का मैदान किसे कहा जाता है, चपन का मैदान किसे कहा जाता है, तो देखिए, जो माही मैदानी छेत्र है, उसमें चपन गाओं का और चपन नदी नालों का एक सम्मूँ है, जिसको चपन का मैदान कहा जाता है, माही मैदानी छेत्र मे राइस्थान के दक्षणी पूरी भाग में इस्थित पतार किस कारण कहा जाता है? तो देखें, राइस्थान के दक्षणी पूरी भाग के प्राचिन काल में हाडावंसी सास्कों का छेतर था ये किसका हाडावंसी सासकों का चेतर था इन ही के नाम की वज़े से इसको हाड़ोती का पठार करा जाता है और राइस्थान का लगवग 7% चेतरी ये कवर करता है जो इसकी अधिकान जो भूमी है अधिकान जो मिटी है वो लावा निर्मित और मध्यम काले रंकी हैं मध्यम काली है और राइस्थान के अन्य पठारों में जैसे उड़िया हुए आबू, भौराट, मेसा, उपरमाल, लसाडिया के पठार आली हैं कौन-कौन से हैं उड़िया, आबू, भौराट, मेसा, उपरमाल और लसाडिया चले नएक कुर्शन देखते हैं राजिस्थान में मुखेता है, कितनी प्रकार की जलवायू पाई जाती है तो देखिए राइस्थान में पांच प्रकार की जलवायू पाई जाती है। देख्षणी पूर्वी जालावाड में अति आद्र जलवायू पाई जाती है। देख्षणी प्रकार की जलवायू पाई जाती है। राजिस्थान की आसत वार्सिक वर्षा कितनी है। तो राजिस्थान की आसत वार्सिक वर्षा राजिस्थान की मानी जाती है। राजिस्थान में मुख्यता है कितनी प्रकार की रितु पाई जाती है। इसमें तेन प्रकार की रितु पाई जाती है। पाई जाती है। जुलाई से जो सेप्टेंबर का साइम है वो वर्षा रितू का माना जाता है और सीत रितू अक्टूबर से फरवरी तक मानी जाती है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशन देखी राजिस्थान के ग्रीस रितू में चलने वाली गर्म वैधूल भरी हवाईं क्या कहलाती है राजिस्थान के ग्रीस रितू में चलने वाली गर्म वैधूल भरी हवाई उसको कहते है लू क जिसको कहते है चलिए नेक्ट देखते हैं एक बात और जहां यहां ग्रेस्मरितों के बात करते हैं तो ग्रेस्मरितों में सामनते हैं जो टेंपरिचर होता है वो जो 30 से 40 डिग्री से अल्टीगेट माना जाता है और पश्ची मिराजितन जैसे जैसल मेर हो गया बार्ड मेर, विकाने, जूर स्री गंगा नगर चूरू इन शेत्रों में भी 40-45 डिग्री तक का तापन हो जाता है थार मरुस्तल शेत्र गरम शेत्र है क्योंकि रेद बहुत जल्दी गरम भी होती है तो बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है इस वज़ए से दैनिक जो ताप अंतर है यानि दिन में जो जल्दी ठंडा हो जाता है नेक्स देखिए राइस्थान में वर्सा रितु सामने तहां किस महा में आती है तो देखिए हम अभी बात कर चुके थे जुलाई से सिप्तंबर महा में वर्सा रितु आती है ठीक है जुलाई से सिप्तंबर महा में वर्सा रितु आती है राइस् वो मांसुनी पवनोंदारा होती हैं किसे मांसुनी पवनोंदार आती हैं और मांसुनी पवनी अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दो जगे से आते हैं कहां कहां से आते हैं राजिस्थान में जो मांसुनी पवने आती हैं वो कहां कहां से आएंगी वो आती हैं एक तो अरब स राजित्तान के जख्षणी राजिस्थान में वर्सा होती है, जबकि बंगाल की खाड़ी से कहा होती। सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है राइस्थान की सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है राइस्थान की सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है तो हम सभी जानते हैं राइस्थान की सबसे कम वर्षा जैसल मेर में होती है और यह लगबग 10 cm से भी कम होती है जब सबसे ज्यादा वर्षा जिस जिले की बात करें सबसे सरवादिक वर्षा जो राइस्थान की जिले में में होती है वो है जहलावाड यहां लगबग 100 cm की आस्तन वर्सा होती है कितनी 100 cm लगबग आस्तन यहां जहलावाड जिले में वर्सा होती है आस्तन देखें अरावली के सहारे फिलिन्दा बलैंक या खाली स्थान सं वर्सा रेखा रायस्तान को दो भागों में विवाजित करती है अरावली के सारे खाली स्थान सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा रायस्थान को दो भागों में विभाजित करती हैं तो सबसे पहले तो इस कुश्चन को समझने के लिए आपको ये पता होना जी कि सम वर्षा रेखा क्या है तो देखें, समंवर्शा रिखा वो होती है, मांचित्र पर समंवर्शा वाले इस्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रिखा होती है, उसको क्या कहा जाता है? समंवर्शा रिखा कहा जाता है तो हमारे राजिस्थान है उसको दो भागों में विभाजित करती है और उसी अरावली परवत के सहारे एक समवर्षा रेखा चल दी है वो राजिस्थान को दो भागों में विभाजित करती है तो सम रेखा , कितने सन्टीमीटर की वरसा का औस spread हो वह पचास सन्टीमीटर सम वरसा रेखा है जो अर मतलब क्या हुआ जो पश्द्वी में राजिस्थान है , यहाँ पर पचास सेंटीमीटर से कम वरसा होती है सामनेत्य है और जो पूर्वी राहिष्टान में विवक्त किया हुआanced किया हुआ हुआ है तो पश्च्री मी राजिफ्थान में पचास सन्टेमीटर से कम वरसा होती है, और पश्च्री मी भाग में 50 सनटीमीटर से अधिक वरसा होती है, चली! नेक कोशन देखिए, हिमाले से आने वाली थंडी पवनों को क्या कहा जाता है, हिमाले से आने वाली थंडी पवनों को क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, सीत लहर कहा जाता है, देखिए हिमाले से आने वाली थंडी पवनों को क्या कहा जाएगा, सीत लहर कहा जाएगा, रेत ठंडी भी बहुत जल्दी होती है, इस वज़े से क्या है, यहाँ जीरो डिगरी तक का ताफ़ान हो जाता है, माउंट अबू राइस्थान में सबसे अधिक ठंडा रहता है, समयने तो आते हैं, है ना, चली, नेक क्वेशन देखिए, मावट किसे कहा जाता है, सीत रितो में होने वाली वर्षा, जो क्या है, मावट कहलाती है, और जिसे पश्चिमी विषचोब भी कहा जाता है, तो ये था आपका इस चप्טर का आखरी कोशन क्लास एट का चप्טर नबर 3 और चप्टर का नाम है जल संचाधन तो चलिए हमीशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते हैं कोशन नमर फर्स्ट अफबहत अंत्र किसे कहा जाता है अफवाह तंत्र किसे कहा जाता है मुख्य नदी वे सहायक नदियां द्वारा जल प्रवाह की जो विशेश वरिस्ता है उसको क्या कहा जाता है अफवाह तंत्रिया प्रवाह प्रवाह प्रणाली कहा जाता है मुख्य नदी किसे सहायक नदियों वो अपनी बड़ी नदियों में अपना जल उडेल देती हैं ठीक है तो वो क्या कहलाती है उस मुखे नदी की सहयक नदियां कहलाती है चलिए नेक कोशन देखते हैं जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है तो देखिए दो अपवाहा छेत्रों की मद्धे की उच्छ भूमी जो वर्सा को जल को विभिन्य दिशाओं में प्रवाहित करती है जैसे कि राजिस्थान में जब उच्छ भूमी की बात करी जाए तो उच्छ भूमी सरवादिक जो होती है रावली परवतमाला की विज़े से डवलप होती है अरावली परवतमाला क्या करती है पश्चिमी राजिस्थान और दक्षणी वो पूर्वी राजिस्थान को विभक्त करती है तो पश्चिमी का मानसून पश्चिमी वर्षा की स्थिति और पूर्वी राजिस्थान की वर्षा की स्थिति में दोनों में राद दिन का अंतर है जानते हैं, एक तरफ मरुस्तल है और एक तरफ मैदानी भाग हैν, हैंना? चलिए. नहीं कोईशन देखें. देखें राजिस्थान के जो भाग हैं, वो तीन भागों में विवक्त किया गया हैं, बंगाल के खाडी, दूसरा कौन चाहिए अरफ सागर और तीसरा आंत्रिक अवहत अंत्र तो देखें बंगाल की खाड़ी का मतलब क्या है अरावली परवस से पूर्वी भाग में बहकर जल बंगाल की खाड़ी में जाता है क्या होता है अरावली परवस से पूरवी भाग में अरावली परवत मा लखा है रावली परवस से पूरवी भाग में बहकर जल बंगाल की खाड़ी में जाता है और जैसे कि चंबल है, चंबल नदी है, काली सिंद्ध नदी है, पारवती है, बनास है, बेडच है, और जो साहिक नदी है, इनका पानी कहा जाता है, बंगाल की खाडी में जाता है, तो ये कैसा है, ये बंगाल की खाडी में, राइस्थान का अफ़ातंत्र का एक हिसा है, बं जिनका जो अफवाहतंत्र है उनका जो सारा पानी है वो कहा जाता है वो अरब सागर की तरफ जाता है तो वो क्या कहलाता है अरब सागर का अफवाहतंत्र कहलाता है और राजिस्थान का जो तीसरा अफवाहतंत्र है वो है आंतरिक अफवाहतंत्र इन नदियों में क्या होता ह पानी आता है लेकिन भूमी गत हो जाता है क्या हो जाता है भूमी गत हो जाता है जैसे गगर नदी है बान गंगा नदी है कांतली नदी है साबी रूपा रेल और मेडा ये वो नदियां है जिनका जो अपवा है वो भूमी गत हो जाता है चम्बल नदी का उदगम किस स्थान से है देखे ये जब नदियों की बात आती है तो कुछ चीजें बहुत important होती है जिसमें सबसे important क्या होता है नदी का उदगम कहां से हुआ है और नदी का ending कहां पर है वो गिरती कहां पर है है नो तो चंबल नदी का उधगम यहाँ पर इतनी ही importance रखता है चंबल नदी का उधगम कहां से है मध्य प्रदेश में विंध्याचल परवत्तों से है जहां जनापाव छित्र से है ठीक है चलिए नेक कोशन देखिए चंबल राजिस्थान के किस छेत्र में प्रवेस करती है तो देखिए चंबल जो नदी है भैसरोडगर से राजिस्थान में प्रवेस करती है कहां से चंबल राजिस्थान के भैसरोडगर से एंटर होती है और एक कोटा, बूंदी, सवाई, माधुपूर, करॉली और धौलपूर में बहते हुए उत्तर प्रदेश में वापे से यम चंबल किस नदी की सहयक नदी है इसलिए पानी कहां गिरेगा यमना नदी में चलिए नेक्स देखिए चंबल किस नदी की सहयक नदी है इसमें हम अभी बात की थी चंबल किस नदी की सहयक नदी है यमना नदी की सहयक नदी है चंबल नदी की सहयक नदी है चंबल नदी की स कोठारी, काली सिंद, पारवती, आदी, यानि बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंद और पारवती आदी जो नदिया है, वो चम्बल की सहायक नदिया है, चली, नेक कोशन देखें, राजिस्थान की ओध्योगिक नगरी किसे कहा जाता है, तो राजिस्थान की ओध्योगिक नगरी किसे कहा जाता है तो राजस्टान के उद्गरी किसे कहा जाता है कोटा को कहा जाता है और कोटा कोटा जो चम्बल के किनारे इस्थित है है नो चाली नएक कुश्चन देखिए बनास नदी का उद्गम इस्थल कौन सा इस्थान है बनास नदी का उद्गम इस्थल कौन सा है कहां है यह बनास नदी का उद्गम तो देखें राज समन जिले में खमनोर की पहाडियां है राज समन जिले में खमनोर की पहाडियों से बनास नदी का उद्गम होता है बनास नदी का जो उद्गम है राज समन जिले में खमनोर की पहाडियों से होता है ने कोशन देखें किस नदी का जल ग्रहन छेतर राईस्थान में सरवादिक है तो किस छेतर नदी का है बनास नदी का बनास नदी देखे राज समंद, चित्तोरगर, भील वाड़ा, टौक, जिलों में बहकर, सवाई माधोपुर में रामिश्वर के निकट चम्बल नदी में मिल जाती है कहां से बनास नदी जो है, किसकी साहिक नदी है, चम्बल नदी की साहिक नदी है और ये राज समंद होते हुए, राज समंद, चित्तोरगर, राज समंद से तो ये प्रारम भी हो रही है राजकामन जिले के खमनौर की पाड़ियों से प्रारम होती है फिर वहां से चित्तोरगर, भीलवाडा, टॉंक जिलों में बहते हुए सवाई मादूपूर में रामेश्वर के निकट चंबल नदी में गिर जाती है ठीक है? चलिए, ने कोशन देखिए राजिस्थान में बहने वाले सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी नदी है सबसे बढ़ी? बनास नदी, 480 किलोमिटर देखिए, यहां पर कोशन कई प्रकार से आता है तो जब बनास नदी की बारे में जब हम बात करते हैं तो बनास नदी केवल राजिस्थान में बहने वाली नदी है तो जो बनास नदी है वो 480 km राजिस्थान में बहती है तो चंबल नदी आती है, केवल राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास नदी है, और राजिस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी चंबल नदी है, दोनों में आपको अंदर समुझना होगा, बनास नदी केवल राजिस्थान में बहती है, बनास नदी कि 480 km ये लंबाई में बहती है, नेक कोशन देखें, राजिस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है, तो राजिस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है, बनास, बेड़च और मेनाल नदियां हैं, उनका जो संगम इस्थल है, कहाँ पे है ये, बिगौद भीलवाड़ा में, इस्थित है, नेक कोशन देखें, टॉंक वे सवाई माधोपुर किस नदी के किनारे इस्थित हैं, ये काफी important questions है, और ये बार-बार repeat भी होते हैं, याद रखेगा, बनास नदी के पास टॉंक वे सवाई माधोपुर इस्थित हैं, बनास नदी के पास टॉंक वे सवाई मा नदियां कौनसी हैं? गोविंद गर्ड जोकी अजमेर में हैं, गोविंद गर्ड के निकट है और ये जो लूनी नदी थी, ये सरस्वति ये सागर्मती नामक धाराओं के संगम से मिलकर बनी हैं। गोविन्द गड़ के पास अजमेर में सरस्वती और सागरमती नाम की दो धाराएं हैं उनके संगम से जो नदी निर्मान होता है वो क्या है लूनी नदी है तो ये ऐसी नदी है जो दो धाराओं के दो जल धाराओं के संगम से बनती है जिन धाराओं का नाम एक का नाम सरस्व का जल किस इस्थान तक मीठा पाया जाता है देखिए लूनी नदी का जो पानी है वो पूरा की पूरा मीठा नहीं है कुछ जगे पे वो खारा भी है तो केवल कुछ इस्थान तक जो प्राणबर से लेकर कुछ इस्थान तक ही वो मीठा पाया जाता है तो बालो तरह जो लूनी की सहयक नदियां कौन सी हैं जोजरी, बांडी, जवाई, मीठडी, खारी, सूकडी, सागी और गुहिया ये लूनी नदी की सहयक नदियां है चलिए, नेक कोईशन देखते हैं लूनी नदी किस खाड़ी में गरती है, कच्ची खाड़ी में कहां पर? किस खाड़ी में गरती है? कच्ची खाड़ी में, देखें किसी भी नदी का उधगम इस्थाल और एंडिंग पॉइंट ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं तो इन चीजों को आप याद रखेगा, लूनी नदी कच्छ की खाड़ी में गिरती है, नेक कोशन देखे, माही नदी का उद्गम इस्थल कहां इस्थित है, तो माही नदी जो है, मध्य प्रदेश में विंद्या चल के अमरोरू नामक इस्थान पर उद्गमित होती है, मध्य प्रदेश में विंद्या चल के अमरोरू नामक इस्थान से माही नदी का उद्गम होता है, चलिये, नेक कोशन देखते हैं, नेक कोशन देखे, माही नदी पर निर्मित मुख्य बांध किस नाम से जाना जाता है? माही नदी पर निर्मित मुख्य बांध किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए यह बहुत famous है और यह है माही बजाज सागर बांध माही बजाज सागर बांध जो है वो माही नदी पर निर्मत मुख्य बांध है चलिए, नेक कोशन देखते हैं माही नदी की सहयक नदियां कौन सी हैं? माही नदी की सहयक नदियां कौन सी हैं? तो माही नदी की जो सहयक नदियां हैं सौम वे जाखम सौम वे जाखम जो नदियां हैं वो मही नदी की सहायक नदियां हैं नेक कोशन बान गंगा नदी का उदगम इस्थल कहां इस्थित है? तो बान गंगा कहां से उदगमित होती है? जैपुर जिले में जैपुर जिले में जो अरावली की बैराट की पहाड़ियां हैं, वहां से बान गंगा नदी का उदगम होता है। जो बान गंगा जो नदी है उसको अरजुन की गंगा कहा जाता है। जो देखते हैं, घगर नदी का उदगम किस स्थान से हैं। जी हैं, राजिस्थान की आंत्रिक प्रवाहवाली सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो कौन सी है? घगर नदी जो प्राचीन सरस्वती नदी की सहयक नदी थी। देखिए, जब प्राचीन सहयक नदी के बारे में, जब सरस्वती नदी के बारे में बात कर रहे हैं, तो पहली बात तो आपको यह याद होना चाहिए, राजिस्थान की जो आंत्रिक प्रवाहवाली सबसे लंबी नदी थी। दूसरा किसकी सहयक नदी थी? सरस्वती नदी की, और सरस्वती जो नदी है, वो लगबक तीन हजार वर्स को सतलज, यमुना और प्रागयतिहासिक कालीन सरस्वती नदी, यह क्या थी? राजिस्थान में होकर बहती हुई थी, ऐसा माना जाता है। और गुजरात में भरूच के पास जो अरब सागर है उसमें गिरती थी, लेकिन सरस्वती नदी लुप्त हो चुकी है बिलकुल। ठीक है? तो यह उसकी सहयक नदी हुआ कर दी थी, जो कि स्वैम अब ऐसा माना जाता है कि वो खुद अपने आप में जो आंतिक प्रवह प्र चलिए, नेक कोशन देखिए, घगर नदी राजिस्थान के किस जिले से प्रवेस करती है? घगर नदी जो है राजिस्थान के किस जिले से प्रवेस करती है? तो किस जिले से प्रवेस करती है? हन्मानगर से, हन्मानगर से घगर नदी राजिस्थान में प्रवेस करती है और और स्री गंगा नगर में जाकर भूमीगत हो जाती है। अधुनिक भारत के मंदिर कहा था। देखें यह कोश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। बहाव की दिसा को परिवर्तित करने के लिए जल सौत में बनाया गया बांध। यानि कोई नदी आ रही है मानिए। और हमें चाहिए कि हम उससे सिचाई के लिए पानी निकालें तो हम क्या उसका जो दिसा मोरने के लिए क्या करते हैं। उसके दिसा परिवर्तित के लिए एक बांध बना देते हैं। तो वो क्या कहलाएगा वो बैराज कहलाएगा। तो सिचाई उद्देश से प्राकर्तिक जल बहाव की दिसा को परिवर्तित करने के लिए जो जल सौत में बनाया हुआ बांध है। वो क्या कहलाता है। बैराज कहलाता है। चलिए। नेक कोईशन देखिए। फीडर किसे कहा जाता है। जो जो फीडर होता है किसी मुख्य नहर का हिस्सा जहां पानी का उप्योग नहीं किया जाता है। कोईशन 31 है फीडर किसे कहा जाता है। फीडर किसे कहा जाता है। किसी मुख्य नहर का हिस्सा जहां पानी का उप्योग नहीं किया जाता। नेक कोईशन देखिए। चंबल परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रियास है। तो किन राज्यों का है। राजिस्थान और मध्य प्रिदेश जो राज्य सरकारे हैं उनका ये संयुक्त परियोजना है चंबल परियोजना। राजस्थान वे मध्य प्रिदेश की संयुक्त परियोजना चंबल परियोजना है। चलिए। नहीं कोशन देखिए। चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं। देखिए ये जो परियोजना है ये का राजस्थान और मध्य प्रिदेश दोनों के जल्विद्धुत और संचाई में सहयक्त है। ठीक है। और इस वज़े से ये इंपॉर्टेंस रखती हैं और इस बांध हैं उनके नाम आपको याद होने चाहिए। तो कौन-कौन से बांध कोटा बहराजबांध जो कोटा में ही इस्तित है। तो गांधी सागरबांध, राणा सागरबांध, जवाहर सागरबांध, कोटा बहराजबांध ये चार बांध हैं जो चंबल परियोजना के तहत बनाए गए हैं। चलिए। नेक कोशन देखिए। राजिस्थान वे गुजरात ये दो राजे हैं जो माही बजाज सागर परियोजना में सैंक्त प्यास राजों ने किया है ठीक है राजिस्थान वे गुजरात की सैंक्त परियोजना है ये माही बजाज सागर परियोजना जो माही नदी पर निर्मित है जो कहां पर निर्मित है? माही नदी पर निर्मित है और ये सिचाई पे जल्वे जल्विद्धूत के लिए इस परियोजना का निर्मान किया गया है चलिए, next question देखिये बीसलपूर परियोजना किस स्थान पर निर्मित है बीसलपूर परियोजना किस स्थान पर निर्मित है बीसलपूर परियोजना जो है बीसलपूर गाउं में है और इसी वज़े से इसका नाम बीसलपूर परियोजना है बीसलपूर गाउं टोडा राय सिंग नगर में जिलाड टॉंक राजिस्थान के निकटिस्तित है बीसलपूर गाउं जो है टोडा राय सिंग नगर जिलाड टॉंक राजिस्थान के निकटिस्तित है ठीक है? चली, ने कोशन देखिए बीसलपूर परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है तो बीसलपूर बान जो है जैपूर अजमेर और टॉंक में पेजल की जो परिशानी है उसको समाप्त करने के लिए इस परियोजना का निर्मान किया गया था बिसलपुल परियोजना का मुख्य उदेश जैपुर अजमेर वे टॉंक में पेजल विवस्था करना है सरदार सरोवर परियोजना किन राजियों का संयूक्त प्रियास है राजिस्थान, गुजराथ, मध्य प्रिदेश और महराश देखें ये बहुत importance है क्योंकि इसमें चार चार राजे परियोजना में संयुक्त की आसरत हैं। कौन-कौन से राजेस्थान, गुजरात, मध्य प्रिदेश और महराष्ट की संयुक्त परियोजना है सर्दार सरोवर परियोजना। चलिए। नएक कोशन देखें। सर्दार सरोवर परियोजना किस नदी परिस्थित है। देखें सर्दार सरोवर परियोजना नरमदा नदी में गुजरात में इस्थित है। चलिए। राइस्थान के दक्षिन परियोजना में एक नहर बनाकर लाए गए जल को बाड मेरता था जालोड जिलों में सिचाईवे पेजल की विवस्था इस सर्दार सरोवर परियोजना से की गई है। इस चीज़ का आपको याद रखना है। नेक कोशन देखें। इस्थित परियोजना है। जाखम परियोजना प्रताबगर की है। और मानसी वाकल कहां की है। उदैपुर जिले में इस्थित है। देखें जवाई परियोजना जवाई नदी पे है। सौमंबा कमला जो परियोजना है वो उसके नाम से ही दिखाई ज़रा है। सौम नदी पर इस्थित है, चलिए, नेक कोशन देखिए, राजिस्तान की पहली नहर किसे कहा जाता है, तो राजिस्तान की पहली नहर किसे कहा जाता है, तो राजिस्तान की जो पहली नहर है, वो क्या है, कौन सी है, गंग नहर जो है, उसको राजिस्तान की पहली नहर कहा जाता है, नेक गंगनेहर का निर्मान जो है बिकानेर महराज गंगा सिंग जी जो थे बिकानेर महराज गंगा सिंग जी ने 1927 सीस्वी में फिरोजपूर पंजाब के निकट बांध निर्मित करवाया था जहां से ये गंगनेहर का निर्मान किया गया है बिकानेर महराज गंगा सिंग जिनके नाम से गंग नहर है, 1927 इस्वी में फिरोजपूर्ट जो कि पंजाब में इस्थित है, वहाँ पे बांध निर्मित करवाया था, जहां से इस गंग नहर का निर्मान किया गया है, तो कौन है? महराज गंगा सिंग इससे संबंदित वेक्ती हैं, चलिए, नेक कोशन देखें, अतलर नजदी परिश्चित है, और वर्तमान में स्री गंगानगर में सिचाई हितु इसका उप्योग किया जाता है, वर्तमान में जो गंगनेहर है, उसका स्री गंगानगर की सिचाई हितु उप्योग किया जाता है, नेक कोशन देखें, इंद्रा गांधी नहर परियोजना का सुझाओ किस ने दिया था? तो इंद्रा गांदी नहर का परियोजना का जो सुझाओ है वो बिकानेर के महराज कमर सेन थे तातकालिक महराज उन्होंने 1948 सी में इंद्रा गांदी नहर परियोजना का सुझाओ दिया था Next question देखी हरी के बैराजबान्द सतलज एवं व्यास नदी के संगम पर ये हरी के बैराज बांद निर्मित है। याद रखे ये एक नदी नहीं है, सतलज और व्यास दोनों नदियों के जब संगम इस्थल है, वहाँ पर हरी के बैराज बांद का निर्माण 1952 इसवी में किया गया। चलिए, नेक कोशन देखिए, इंद्रा गांदी नहर परियोजना में मुख्य नहर की लंबाई कितनी है, तो कितनी है, 649 किलो मीटर, 649 किलो मीटर है, और जो इसमें वितरिकाएं हैं, वितरिकाएं क्या होती हैं, नहर से जो छोटी छोटी और छोटी नहरें जो निकाल जाती हैं, जो पानी का वितरन का कारे करती हैं, सिचाई के लिए, उनकी लंबाई 8000 किलो मीटर है, जो इंद्रा गांदी नहर से जो वितरिकाएं निकाली गई हैं वो 8000 किलोमेटर लंबी लगभग हैं और सींचित छेत्र कईवर 19 लाख हैक्टेर जो भूमी है वो इससे सींचित की जाती है नेक कोशन देखें हरीके बैराज से हनुमान गड़ के मसीतावली तक निर्मित फीडर नहर की लंबाई कितनी हैं? कितनी हैं? 204 किलोमेटर हैं कितनी? 204 किलोमेटर नेक कोशन देखें वर्तमान में नहर का अंतिम बिंदु कहां तक है? वर्तमान में नहर का अंतिम बिंदु कहां तक है? देखें ये काफी इंपोर्टेंट है और इसका आपको बार-बार याद भी रखना चाहिए तक है? यह जो जो गया बिंद्रगांधी नहर जो इस्थित है और यह देखें कि यहां से बहते हुए यहां यह जो व्यास और सट्लनदी का जो संगम संगमिस्तल है, हरीके बैराजबान जहां बनाएगा है, यहां से निकलते हुए, यह होते हुए, इस तरीके से राजशन में एंटर होती है, और जैसलमेर होते हुए बार्डमेर जाते हैं, यहां गड़ा रोड़ पर यह समाप थूर सुकी हैं, चलिए, नेक कोशन देखिए, तो देखिए, जब धलान नहीं होती हैं, तो उत्थापक नहरे हैं, उत्थापक मतल का लिफ्ट जो नहरे होती हैं, उनका निर्माण यहां पर करवाया गया है, नेक कोशन देखिए, किस नहर प्रणाली को मरु गंगा भी कहा जाता है किस नहर प्रणाली को मरु गंगा भी कहा जाता है तो देखें मरु का आर्थ होता है मरुस्थल मरुस्थल से लिया जाता है तो मरुस्थल की गंगा कौन सी है इंद्रा गांदी नहर प्रणाली जो है वो मरू गंगा कहा जाता है इसे चलिए नेक्स देखें एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली कौन सी है एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली कौन सी है तो वो भी इंद्रा गांदी नहर परणाली ही जो है एसिया की सबसे बड़ी नहर परणाली है नेक कोशन देखें जैसमन जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई है जैसमन जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई है तो महराना जैसिंग ने 1687 से 1691 इसफी तक इत्ता कारे करवाया था महराना जैसिंग ने और इसको गोमती नदी पर निर्मित करवाया था कहाँ पर गोमती नदी पर इसका निर्मान करवाया गया है महराना जैसिंग के द्वारा और कब करवाया गया है 1687 से 1691 तक ओक चलिए नेक कोशन देखिए विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील कौन सी है तो कौन सी है वो जैसमन जो जील है जैसमन जील जो है वो विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील है विस्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील कौन सी है जैसमन जील नेक कोशन देखिए फतह सागर जील किस के द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई तो देखेए इसके नाम में ही महराणा फते सिंग जी का नाम सुपा हुआ है तो फते सिंग जी जो महराना थे उनके द्वारा इस धील का निर्मान करवाया गया था और आहर नदी पर इसका निर्मान करवाया गया था उद्देशे क्या था उद्देशे बहुत नॉर्मल सा था वर्षा रितु का जो एक्स्ट्रा जो जल था जो बहुत ज़ादा आ जाता था उसको चिकलवास नहर का निर्मान करवाया और उसके द्वारा फतै सागर तक पहुँचाया ये काम इसका था क्या था वर्षा रितु का जो ज़्यादा पानी जो आ जाता था उसको चिकलवास नहर के दौरा फतैसागर में जो पहुंचाना था इस कारण से फतैसागर जील का निर्मान करवाया था चलिए, next question देखिए, फतेह सागर जील कहां इस्तित है, उद्यपूर के पश्चिमुत्तर में 6 किलोमेटर दूरी पर चिकलवास गाउं के निकट, देखें चिकलवास गाउं से चिकलवास नहर के दौरा किसका पानी पहुंचाया जा रहा था, फतेह सागर जील का जो पानी था, वो फतेह सागर में किसके दौरा पहुंचाया जा रहा था, चिकलवास नहर के दौरा, और यह कहाँ स्तित है, चिकलवास गाउं में ही निकट इस्तित है फतेह सागर जील, ठीक है, चलिए, next question देखिए, उदैपूर बेसिन में निर्मित मुख्य जला से कौन से हैं? तो कौन से हैं? गोवर्धन सागर, दूद तलाई, पिछोला जील, अमर कुंड, कुमारिया तालाब, रंग सागर, सरूप सागर और फते सागर कौन कौन से? दुबारा में रिपीट करता हूँ कौन थे वो? वो महराणा राज सिंग पिर्थम द्वारा ऐसा कारे किया गया था महराणा राज सिंग पिर्थम द्वारा ये कारे किया गया था नेक कुशन देखिए मेवार का तीर्थिस्थल उभेश्वर छेत्र में वर्षा रितों में बहने वाली नदी को किस नदी में मिला दिया गया किस नदी में? मौरवानी नदी मौरवानी नदी में इस वानी को मिलाने के लिए जो वर्षारितो की बहने वाली नदी थी उसको मौरवानी नदी में मिला दिया गया था चलिए, नेक कुशन देखिए मेवाड का तीर्थ इस्थल उभिश्वर छेत्र के अत्रिक्त जल को किन सागरों तक पहुँचाया जाता है मेवाड का जो तीर्थ इस्थल उभिश्वर छेत्र था उसका अत्रिक्त जल को किन सागरों तक पहुँचाया जाता है तो इसका अंसर क्या है जन सागर वे फते सागर जन सागर और फते सागर तक इसारे पानी को पहुंचाया जाता है। ठीक है और यह जो था इसका निर्मान करवाया गया था जो 1670 सी 1685 के मद्धे इसका काम कराया गया था। इसके आगे हमें एक देखते हैं चोटा सा मैप जो आपको उद्रपुर सहर के जील का जो मैप है वो आपको दिखा देगा फथे सागर जील कहा है देखी ये रही पिछोला जागर पिछोला जो जील है वो यहाँ पर है मूरवानी नदी इसकी हम अभी बात कर रहे थे चिक है जो अभेश्वर जो छेतर है वहां की जो एक्ष्टा पानी है उसको ले जाने का काम कौन करता है ये पते सागर जीन से ये मूरवानी नदी लेके जा रही है तो इस तरीके का ये मैप है और ये विश्व में अपने आप में बहुत सर्वुच जल्द सनरक्षन का उधार्ण भी है तो इसी के साथ आपका होता है चेप्टर स्मा प्लास एट का चेप्टर नबर पोर जिसका नाम है भूमी संसाधन और क्रिसी तो चलिए हमेशा की तेरह बिना देर के स्टार्ट करते हैं कुशन नबर बन विश्व का कितना पृतिसद भूमी क्रिसी भूमी है यानि व उसका कितना पृतिसद भाग भूमी के लिए उप्योग किया जाता है तो कितना उप्योग किया जाता है मात्र 11 पृतिसद भाग किरसी भूमी है चलिए नए कुशन देखिए स्वामित्व के आधार पर भूमी को कितने भागों में विभाजित किया जाता है नेक कुशन देखें धरातल की उपरी परच जिसमें वनस्पती और जीवों के सड़े गले अंस को क्या कहा जाता है धरातल की उपरी परच जिसमें वनस्पती और सीवों के सड़े गले अंस को क्या कहा जाता है तो उसको हम सभी जानते हैं हुमस कहा जाता है क्या कहा जाता है हुमस कहा जाता है और आपको पता है कि हुमस जो है जो खनीज पदार्त है हुमस का जो सही मिशन अगर हो तो मिट्टी को वही उपजाओ बना देता है चलिए धरातल पर पाई जाने वाली असंगठित पदार्तों की उपरी परत हुमस सहीत क्या कहलाती है तो देखिए हम सभी जानते हैं लेकर पारिभासिक दोर पर देखते हैं तो इन चीजों को पहचान नहीं पाते हैं क्या है मिट्टी की परिभासा है यह हमारे धराते लिए जिसको हम मिट्टी कहते हैं तो मिट्टी क्या होती है धरातल पर जो उपरी परत जो पाई जाती है असंगठित पदार्तों की जो उपरी परत है जिसमें हुमस भी सम्मिलित होती है वो क्या कहलाती है मिट्टी कहलाती ह और यह बंती कैसे है यह बड़ी बड़ी चटानों के छोटे चुक्रे जब बारी टुक्रे हो जाते हैं तो यह मिठी बनने की एक प्रिक्रिया है मिठी का निर्माद चटानों से प्राप जिसे खनी, जयव पदारता और भूमी पर पाई जाना वले कई अन्य तत्वों से होता है चलिए नेक कोईशन देखें मिठी को किन आधार पर सामने तर विभाजित किया जाता है मिट्टी को किन आधार पर सामनेत विभाजित किया जाता है तो देखिए मिट्टी को दो आधार पर मुख्यत विभाजित किया जाता है एक रंग की उपर आधारी जैसे काली लाल पीली पूरी मिट्टी आधी है ना और दूसरा है प्रकृति के आधार पर वो कैसी है तो जैस प्रकृति के आधारे जो प्रकार है वो मिट्टी के ये प्रकार है दोमट रेतिली लवणिया छारी है और रंग के आधार पर काली है लाल पीली भूरी और भी बहुत सारे होते हैं तो मुखेतर मिट्टी को किना आधार पर सामति विवाजित किया जाता है एक प्रकृति के आधार पर और दूसरा रंग के आधार पर चलिए नएक कोशन देखी राजिस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है तो किस प्रकार की पाई ज मिट्टी पाई जाती है और पश्चिमी राइस्थान के हाड़ोती छेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है तो आपने जब मैप हमने पिछले क्लास को पिछले चैप्टर में देखा था तो हमने हाड़ोती शेतर के को भी देखा था तो हाड़ोती शेतर में कहां पर कैसे प्रकार की मिट्टी पाई जाएगी काली मिट्टी अरावली प्रदेश के में जो पास ही इस देता है उसमें लाल लोमी और लाल काली मिट्टी पाई जाती है हाडवती सेतर में कैसे पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है अरावली प्रदेश में लाल लोमे और लाल काली मिट्टी भी पाई जाती है चलिए, next question देखिए मिट्टी निर्मान को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? देखिए बहुत important question है, जैनक से लें, यानि जिन से मिट्टी का निर्मान हो रहा है, जिन से टूट कर मिट्टी बन रही है, वो जनक से लें, दूसरा जलवायू, जलवायू भी आपको पता है कितना प्रभावित करती है, उच्चा वच, यानि कोई स्थान उंचा है या नीच जैविक क्रियाएं, वहाँ पर किस प्रकार के जिए गंत उपाया जाते हैं, उनके उपर भी बहुत सारी चीज़ा है, और कितना समय से वो ऐसी स्थिति में हैं, तो समय जैविक क्रियाएं, उच्चा वच, जलवायू और जनक सेली, सब भी ऐसे कारक हैं, जो मिट्टी निर क्रिसी कहलाती है, नेक कोशन देखिए, जिस भूमी पर फसल उगाई जाती है, क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है बचों, वो क्रिसी भूमी कहलाती है, क्रिसी भूमी कहलाती है, नेक कोशन देखिए, क्रिसी एक प्रकार का प्राध्मिक क्रिया कलाप है, यहां प्राध्मि प्राथमिक क्रिया कलाप का क्या भी प्राय है, तो देखें, ऐसी गतिविधियां, जैनका समंद प्राकर्तिक संचाधनों की earthquake उत्पादन ऐवं उप्योग से हो, वह प्राथमिक क्रिया कलाब कहलाते हैं और इसलिए क्रिसी क्या है एक प्रात्मी क्रिया कलाब है नेक कोईशन देखें क्रिसी को सामने तह कितने भागों में विभक्त किया जाता है क्रिसी को सामने तह कितने भागों में विभक्त किया जाता है तो कितने भगों विवक्त कहा जाता है निर्वाह और वानेजिक करसी देखे जो करसी होती है उसमें क्या केवल करसी में केवल फसल उगाना ही नहीं होता है फसल फल फूल सबजियां उगाने के अलावा पसू पालन भी इसी का ही एक इसा है क्या है पसू पालन जो वेफसा है वो भी कर्सी के अंदर समलित होता है, तो याद रखे कर्सी में केवल फसल उगाना नहीं होता है, पसुप आलन भी इसी के अंतरगत आता है, और अभी हमने देखा कितने भाग होते हैं, मुखेते दो प्रकार भागों में बाटा जाता है, एक निर्वाह करसी होती है और एक वानिज जे करसी होती है नेक क्वेशन देखें निर्वाह करसी किसे कहा जाता है निर्वाह करसी किसे कहा जाता है देखें ये क्वेशन हम पहले भी पढ़ चुके हैं उसका आंसर जानते हैं किर्सी जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरन पोशन ही तो करे, किर्सी जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरन पोशन ही तो करे, किर्सी जो है, वो केवल अपने परिवार के भरन पोशन के लिए अगर कोई किर्सी करता है, तो वो क्या कहलाती है, निर्वाह किर्सी कहलाती है, नेक कुशन देखिए, निर्वाहकरसी को सामने तहा कितने प्रकार में विभक्त किया जाता है, तो इसको दो प्रकार में विभक्त किया जाता है, आदिम निर्वाहकरसी और गहन निर्वाहकरसी, एक तो आदिम निर्वाहकरसी होती है, और दूसरी कौन सी होती है, गहन निरवाह क्रिसी होती है ठीक है? चले, next question देखिए राज इस्थानतरित क्रिसी मुक्तां किनके द्वारा की जाती है? कौन करता है? यह मुक्ता आदम जन जाती यों द्वारा जो आदम जन जाती है उनके द्वारा जंगलों को काट कर पाती हैं। यह किया होता है? जो आधम जिन जाती है। इसके बाद उसकी जैसे अरवरता हम होले, उपजाओ पन एक जखाई देता है। तो वो अपनी जगे बदल देते हैं और इसी वज़े से इसको इस्थानतरित किसी कहा जाता है ठीक है तो ये मुक्ताय आदिम जद जाती हो द्वारा जंगलों को काट कर बनाए खेतों में की जाती है चलिए नेक कोशन देखिए दक्षिन राइस्थान में इस्थानतरित किसी को क्या कहा जाता है देखिए कोशन आभी जुका है तो इसको थोड़ा सा याद रखेगा बालरा कहा जाता है और यही उत्तर पूरो भारत में जूम कहलाती है उत्तर पूरो भारत में जूम कहलाती है उत्तर पूरो भारत में गहन निर्वाह करसी में वर्स में सामान्य तह कितनी फसले की जाती हैं। तो 2-3 फसले गहन निर्वाह करसी के अंदर 2-3 फसले उगाई जाती हैं। चोटे भूखंडों में साधार्ण औजारों द्वारा अधिक परिश्रम से किस प्रकार की करसी की जाती है। तो चोटे भूखंडों में साधार्ण औजारों द्वारा अधिक परिश्रम से अगर कोई खेती की जारी है तो वो कौन सी करसी है। गहन निर्वाह करसी है। तो सगन जन्शन के आवाले मानसूनी प्रदेशों में की जाती है। नेक क्रूशन देखिए। चलवासी पसू चारण क्रसी किसे कहा जाता है। तो किसे कहा जाता है। पसू चारण के साथ चारेव जल हेतू इस्थान परिवर्तन करते हुए जो क्रसी करते हैं। यानि पसू चारण क्या होते हैं, पसू का अभी चारण बिल रहा है। तो यहाँ पर क्रसी करने लगया। और अपने पसू की देखवाल करते हैं। और जब उन्हें लगता है कि मौसम विप्रीट होने लगा है। और तो यह मुख्रेता कैसे इस्थानों पर के जाते हैं? मनली लडाख छेतर है. लडाख छेतर में पहरि si जब सरदियों का मौसम होता है तो उनको घाटी छेतर में आना पड़ता है अपने पस्वों के साथ है ना और जब गर्मी का मौसम होता है वो वापिस से घाटी शेत्रों से उपर की ओट चले जाते हैं तो ये क्या है आपकी चलवासी पसुचारण करसी है मलब पसुचारण के उपर आधारित हो गई ये पसुचारण के साथ चारे वे जल ही तो इस्थान जो परिवर्टन करते हैं जो करसी करते हैं कहलाती है चलवासी पसुचारण क्रसी कहलाती है चलिए नएक कोशन देखिए चलवासी क्रसी में कहां की जाती है चलवासी क्रसी कहां की जाती है तो कहां की जाती है मध्धे एशिया और भारत के कुछ भाग जैसे जम्मू कस्मीर हो गया और पश्चिमी राइस्थान में सु ऐसी किर्सी जिसका उद्देशे फसल एवं पसू उत्पादों को बेचना, बड़े खेतों में नवीन तक्निकों और मसीनों के साथ की जाए किस प्रकार की किर्सी कहलाती है। वानिजे किर्सी ही हो सकती है। दीन भागों में बर्गी करद किया जाता है। बरबर हूँ, क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है, वार्नेजिक फसल उत्पादन कर्सी कहलाती है, जैसे कपास हो गया, गन्ना हो गया, तिलन हो गया, दंबाकू हो गया, ये सारी कैसी हैं, वार्नेजिक फसल उत्पादन कर्सी है, चलिए नेक क्वेशन देखिए, मिश्रित भूमि का उपयोग किस हित्यु किया जाता है То देएके मिश्चित सब्दे से समझ में आ रहा है कि मिश्चित कर्षि का मतलब कैया है यह वह वह सल भी वह उगायि जा रही है और पसु से समद्द कारे भी किया जा रहा तो अनाज एमट्छारे की जो फसले हैं उगाने और पसु चारण ही तो, अगर कोई किरसी भूमी का हुपयोग किया जाता है, तो तो क्या है, मिश्रित किरसी भूम दानाज ही की जाता है, चलिए, नेक कोशन देखिए, बागाती किरसी किसे कहा जाता है? देखे ये करसी अधिक पूंजी और श्रम द्वारा बड़े-बड़े उध्यानों में एक ही प्रकार की फसल की जाती है इसमें विशेष्टा क्या है इसमें एक ही प्रिकार की फसल की जाती है अधिक पूंजी और अधिक श्रम का भी उपयोग किया जाता है और बड़े बड़े उध्यानों में यह की जाती है जैसे कि आपके चाय हो गया कॉफी हो गया रबाड़ादी जो हैं वो इस प्रिकार की क हैं सूति वस्त उद्धोगों के लिden किसकी फसल आवस्यक है तो देखे सूति वस्त उद्धोगों के लिए किसकी फसल आवस्यक होती हैste सक्कर उध्योग ही तो किस फसल की आवश्यकता है, तो हम सभी जानते हैं, गन्य की फसल सक्कर उध्योग के लिए आवश्यक है, यूझकि गन्यों के रससे ही सक्कर का निर्मान किया जाता है, चलिए, नेक कोईशन देखी, गेहूं, चावल, और बाजरा, और मक्का किस प्रकार की फसले हैं? तो देखिए ये सब ही क्या हैं? खाने के काम आती हैं तो इसका मतलब ये खाध्यान फसले हैं ठीक है? नेक कोईशन देखिए चना, अरहर, उड़द, मूँगादी किस प्रकार की फसले हैं? चना, अरहर, उड़द, मूँगादी किस प्रकार की फसले हैं? तो ये किस प्रकार की फसले हैं? ये दलहनी फसले हैं इनको क्या कहा जाता है? दलहनी फसल कहा जाता है चना अरहर उड़द मुंग आदी जो प्रकार की फसले होती हैं उनको क्या कहा जाता है दलहनी फसले कहा जाता है चलिए, next question देखिए सरसो, मुंग फली, सोयावईन आदी किस प्रकार की फसले हैं? तो ये तिलहनी फसले हैं, कौन्ची फसले हैं? इनको तिलहनी फसले कहा जाता है और इसी तरह कहवा और चाय क्या है ये पे फसले हैं कहवा और चाय पे फसले है और तिलहनी फसले कौन सी है सरसों, मुंग भली, सोयबीन है न रितू के आधार पर कितनी प्रकार की फसले की जाती है रितू के आधार पर कितनी प्रिकार की फसले की जाती है, मतलब रितू के आधार पर जो फसले हैं वो कितनी प्रिकार से वर्गी करत की जा सकती है, तो कितनी प्रिकार से की जा सकती है, वो है तीन प्रिकार, खरीब की फसल, रभी की फसल और जायत की फसल, देखिए हम इसको बहुत छोटी क्लासे से पढ़ते आते हैं, खरीब की फसल, रभी की फसल और जायत की फसल, खरीब की फसल कब की जाती है, बड़सा रितू में की जाती है, रभी की फसल सीत रितू में की जाती है, और जायत की फसल ग्रिस्म रितू में की जाती है, चली, नेक कोशन देखिए बाजरा, मक्का, चावल किस प्रकार की रितू फसले हैं? किस प्रकार की हैं? ये खरीब की फसले हैं. ये कौन जी फसले हैं? खरीब की फसल हैं ये. नेक कोशन देखें. गेहु, जो, चना, सरसों किस प्रकार की रितू फसले हैं? तो किस प्रकार की हैं? ये रवी की फसले हैं. वो किस की थी? वो खरीब की थी. और ये किस की हैं? रवी की फसले. नेक कोशन देखें. फल, सबजी, रजगा, बरसीम किस प्रकार की फसल हैं? देखें, बरसीम क्या है? बरसीम के उपर एक पार कोशन भी आ चुका है. बरसीम क्या है? बरसीम एक प्रकार की घास है. तो ये फसल किस की है? ये फसल आपकी जायत की फसले हैं. किस की फसल है? ज पिछले दो दस्कों में खाद्धान फसलों के इस्थान पर किन फसलों का प्रतिसद बढ़ा है। और मुख्यत सोयवीन की फसल काफी मात्रा में इसका प्रतिसद बढ़ा है उत्पादन के लिए इसकी फसल जादा की जाने लगी है। जाती है उसक तेज धूप रहे तो इसके लिए अच्छा होता है और इसके लिए मिटी कैसी चाहिए इसके लिए जलोड मिटी चाहिए कौन सी जलोड मिटी या अलुवीयल स्वाइल इसलिए यूज की जाती है। नेक कुशन देखिए राजिस्थान राज्य की मुख्य खाद्यान फसल कौन सी है। यह राजिस्थान में मुख्य तो कौन सी फसल का यूज होता है खाने के लिए वो है गेहू की फसल। हमारे राजिस्थान में गेहू के सबसे ज़्यादा खाद्यान फसल के तौर पर इस्तिमाल किया जाता है। नेक क्वेशन देखें, भारत में सरवादिक गेहु उत्पादन कहां किया जाता है? देखें, यहां बात थो रही है भारत की, तो भारत में सरवादिक गेहु उत्पादन कहां किया जाता है? तो वो किया जाता है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में गेहु सरवादि का विश्व में कौन सा इस्थान है तो देखे भारत का विश्व में दूसरा इस्थान है और पहला इस्थान चीन का है पहला इस्थान किसका है चीन का गेहूं के अंदर भी गेहूं में भी चीन प्रिथम सेणी में है पहला सबसे ज्यादा उत्पादन चीन के अंदर होता है और दूसरा भारत के अंदर होता है, और यही स्थिती चावल के अंदर भी है, चावल के उत्पादन में भी चेन का इस्थान पहला है, और दूसरा इस्थान भारत का है, चलिए, नेक कोशन देखिए, गेहुं की फसल राइस्थान के किन जिलों में सामने तहा की जाती है, की जाती है, गेहुं की फसल राइस्थान में स्री गंगा नगर, हन्मानगर, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करॉली, चित्तोडगर, उदैपुर, भीलवाडा, टॉंक, पाली, अजमेड, डूंगरपुर, वैब मासवाड़ा में की जाती है, नेक कोशन देखिए, की फसल है ये, हैना, और रेती ली मिच्टी इसके लिए काफी अच्छी होती है, कम बर्सा इसके लिए चाहिए, और उच्छ ताप्मान चाहिए, जैसा कि हमारे रेगिस्तानी शasınaन, चत्रों मैं, के आस पास की जो शेत्र होते हैं, वहाँ पर ऐसा ताप्मान मिलता है, ऐसी बाजिस्थान भारत में वाजरा उतपादन में किस स्थान पर आता है में अर्थात भारत के अंदर सरवाधिक जो किसनी किया जाता है राजिस्थान में बाजरा का उत्पादन किया जाता है भारत में बाजरा उत्पादन सबसे प्रिथमिस्थान पे काउन में कहां किया जाता है राजिस्थान के अंदर किया जाता है राजिस्थान के सरवाधिक छेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? ये कोशन आया भी है तो इसको याद रखेगा ये फसल है बाजरा राजिस्थान के अंदर सरवाधिक छेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? बाजरा है जबकि राजिस्थान की मुक्य खाद्यान फसल गियू हूँ है इस बात का विशेज ध्यान रखेगा चलिए नेक कोशन देखिए राजिस्थान में किन जिलों में मुख्य तह बाजरा की खिती की जाती है पश्मी राजिस्थान में पूरे में की जाती है जैपूर, दौसा, भरतपूर, करॉली और सवाई मादोपूर में भी बाजरा की खिती की जाती है नेक्स देखिए चावल की खेती के लिए किस प्रकार की अनुकूलता है आवश्यक है तो देखें उपोष्ण में उष्ण कटिविंदिय प्रदेशों में होती है और उच्छ तापमान इसके लिए चाहिए और अधिक आद्रता यानि वर्सा और आद्रता इसको ज़्यादा चाहिए तो ये अधिक वर्सा वाले छेत्रों में ही होती है और चीका युक्त जलोडवे काली मिट्टी में इसकी प्रदाइस अच्छी होती है चलिए नएक कुशन देखें राजिस्थान में चावल की खेती सामान्य तह किन जिलों में की जाती है तो देखें हर्मानगर, स्रीगंगानगर, मासवाड़ा, डूंगरपूर, कोटा, भूंदी, जहलावाड, बारा, उदैपूर और चित्तोरगडाजी जिलों में इसकी खेती की जाती है सामान्य तोर मक्का की फसल के लिए आवश्यक जलवायू कैसी होती है तो देखें अधिक तापमान इस फसल के लिए चाहिए और इसके लिए उपजाव लाल काली मिठी होना अच्छा होता है तो मक्का की फसल ऐसे रिस्तानों पर की जाती है जहां तापमान अधिक रहता हो और इभाई जाती हो तो चलेए नए कोशन देखिए मक्का की फसल रायचान के किन जलो में हो ती है मक्का की फसल रायचान में किय जाती है सर्दियों में मेवाड का प्रमुक भोजन क्या होता है सर्दियों में मेवाड का प्रमुक भोजन क्या होता है तो सरवादिक जो प्रिये भोजन वहाँ पर उस वक्त होता है सर्दियों में वो मक्का है मक्का सर्दियों में मेवाड का प्रमुक भोजन होता है नेक कोशन देखिए चना की क्रिशी मुख्य तह राजिस्थान के किन राजियों में की जाती है तो हन्मानगर और गंगश्री गंगानगर और इनमें तो मुख्य तह रूप से की जाती है लेकिन अन्य जैसे अलवर हुए भरतपूर, जयपूर, दौसान, टौंग, करोली, सवाई, मादोपूर, उ बुदैपूर, बांसवाड़ा, कोटा और जालावाड में भी चना की खेती की जाती है चलिए नेक कुशन देखिए चना के अत्रिक्त किन दलहन फसलों का उपयोग किया जाता है तो उसमें मुख्यते जो आती हैं वो हैं मूं, मौट, उरद और अरहरादी इन फसलों का यह आपकी दलहन फसले हैं मूं, मौट, उरद और अरहरादी चलिए नेक कुशन देखिए सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है यह कुशन बहुत इंपोर्टेंट है बचों सरसों प्रदेश किसे कहा जाता है सरसों प्रदेश राजिस्थान को कहा जाता है राजिस्थान को सरसों पादक राज्य राजिस्तान है, इस वज़े से राजिस्तान को सर्सों का प्रदेश कहा जाता है, या सर्सों प्रदेश कहा जाता है, ने कुशन देखी, किस जिले में राष्ट्रिय सर्सों अनुसंधान केंद्र इस्थित है, किस जिले में है, भरतपूर के सेवर में, भरतप राजिस्थान के प्रमुक सर्सों उत्पादक कौन से हैं तो कौन से हैं भरतपुर, अलवर, धौलपुर, सवाई माधुपुर और करौली, उत्तर में श्री गंगानगर, हनमानगर और विकानेद। कौन-कौन से भरतपुर, अलवर, धौलपुर, सवाई माधुपुर और करौली और उत्तर साइड में श्री गंगानगर, अनमानगर और विकानेद। नेक कोशन देखिएं, में खरीब की फसल मुंगफली की जाती है, नेक्स कोशन देखिएं, मुंगफली किन जिलों में सामनेता उत्पादन हो रहा है? मुंगफली किन जिलों में सामनेता उत्पादन हो रहा है? श्री गंगानगर, हनमानगर, सित्तोरगर, विर्जैपुरादी में इसका हो रहा है, और विकानेद। में भी कुछ वर्शों से इसका प्रिशार होने लगा है, विकानेर में भी कुछ वर्शों से उंगफली की जिलों में उत्पादन होने लगा है, नेक्स कोशन किसे कहा जाता है कपास की फसल जो है वो प्रमुक औद्योगिक फसल कहा जाता है कपास की फसल को प्रमुक औद्योगिक औद्योगिक फसल कहा जाता है कपास का मुख्य तह उत्पादन राइस्थान में कहा होता है तो कहा होता है श्री गंगा नगर, हनमानगर, मेवार वे हाड़ोती प्रदिस में आपने अभी तक जितनी भी कर्षी देखियोंगी तो आपने इस चीज को नौट किया होगा कि श्री गंगा नगर और हनमानगर्ड लगभग-लगभग सभी में हैं तो इस चीज को याद रखेगा तो श्री गंगा नगर, हनमानगर्ड, मेवार वे हाड़ोती प्रदेस में कप पास का मुक्हितम उत्पादन किया जाता है नाइक कोशन देखिए राजिस्थान में आधुनिक करशी फ़र्म के सिस्थान पर इस्थित है यह अभी तक आया नहीं है में आधोनिक किशी फॉर्म रिस्थित है और इसी से समझ ये कोश्चन भी है राजिस्थान के आधोनिक किशी फॉर्म किस उद्देश ही तो इस्थापित किया गया है राजिस्थान में जो आधोनिक किशी फॉर्म है वो उसका उद्देश ये क्या है क्यों इस्थापित किया आँघोनिक किशिक फॉर्म का इस्थापित किया गया है और इसका सचाईव गेरह का जो कार्य है वो इंदरा गांधी नहर से किया जाता है तो ये था आपका आफिर question इस chapter का है, तो इसे के साथ होता है आपका chapter समाब, class 8 का chapter number 5, जिसका नाम है खनीज संसाधन और खनीज इवम उर्दा संसाधन, question number 1 है, आयस्क किसे कहा जाता है, खनीज और अव्यव्यों के mission को आयस्क कि कहा जाता है, या फिर दूसरी भासा में, या फिर सामाने भासा में कहा जाए, तो जब हम किसी particular किसी element को खोशते हैं, तो वो impure form में, जो natural form में जब मिलता है, तो निश्यत रूप से उसमें बहुत सारी impurities होती हैं, बहुत सारी असुद्धियां होती हैं, तो उसके अलावा जो चीजें उस के साथ मिलती हैं, तो जो ऐसा समलित रूप जो दिखाई हमें देता है, जिसमें खनीज और अन्या व्यप भी होते हैं, उनको क्या कहा जाता है, आयस कहा जाता है, नेक कोशन देखिए, खनीजों को मुक्य तहा, कितने प्रिकार से विभाजित किया गया है, तो देखिए, वो धात्विक, अधात्विक और उर्जा खनीजों में विवक्त किये गए हैं, धात्विक खनीजों को आगे लोहो और अलोहो धात्विक खनीजों में भी विवक्त किया गया है, यानि लोहो धात्विक खनीज और अलोहो धात्विक खनीज है न, और दूसरा अधात्विक खन धात्विक खनीज किसे कहते हैं? धात्विक खनीज किसे कहते हैं? धातु आधिक्य खनीज को. इसका मतलब क्या होता है? ऐसे खनीज जिसमें धातु की अधिक्ता हो वो धात्विक खनीज कहलाते हैं. यानि धातु का अधिक्ता जिसमें हो वो खनीज धात्विक खनीज कहलाते हैं ऐसे खनीज जिन में धातु की अधिकता हो क्या कहलाते हैं धात्विक खनीज कहलाते हैं ने कोशन देखिए हेमेटाइट मैगनेटाइट लीमोनाइट और सेडेराइट ये किस प्रकार के आयस्क हैं हेमेटाइट मैगनेटाइट लीमोनाइट और सीडेराइट ये किस प्र बॉक्साइट अयस किस से तत्व से संबंदित है इसमें से कौन सा एलेमेंट निकाला जाता है तो वो है ऐलुमेनियम ऐलुमेनियम को निश्कर्ठन यानि निकाला जाता है किसे बॉक्साइट अयस से नेक क्वेशन देखिए चूना पत्थर, घीः पत्थर, बलुवा पत्थर और रॉक फॉस्ट और रॉक फॉस्ट किस प्रकार के खनीज हैं तो ये हैं आपके अधात्विक खनीज, ये सबी क्या हैं, ये सबी आपके अधात्विक खनीज के उधारण हैं Next question देखिए अब्रक, जिपसम, संग मरमर और ग्रे नाइट किस प्रकार के खनीज है? अब्रक, जिपसम, संग मरमर और ग्रे नाइट किस प्रकार के खनीज है? तो देखे, ये कौन्चे खनीज है? ये आधात्विक खनीज है कौनसे ये किस प्रकार के खनीज है अधात्विक खनीज है अधात्विक खनीज क्या होता है जिसमें अधात्विक खनीज क्या होता है जिसमें अधात्विक पाई जाती है जिसमें अधात्विक नहीं पाई जाती है ऐसे खनीज क्या कहलाते है अधात्विक खनीज है और ये कि किस प्रकार के खनीज के उधारण है कोईला पेट्रॉलियम प्राकर्तिक गैस यूरेनियम और थोरियम किस प्रकार के खनीज के उधारण है यह उधारण है आपके उर्जा खनीजों के उर्जा खनीज के उधारण है क्योंकि इनसे हमें उर्जा प्राप्त होती है किसी ना किस तो यूरेनियुम और थोरियम ज़िकार प यहां और यह सभी क्या है यह सभी खनिज उड़ियang कैलाते हैं। चलिए नए कोशन देखिए। खनिज निश्कर्षन विधियों को सामने तहा कितने प्रकार में वर्गीकरत किया जाता है। निस्कर्शन का मतलब क्या है निकालना, खनी जोंको निकालनी की जो विदी है उसको कितने प्रकार में विवक्त किया गया है तो उसको मुखित है तीन विवागों में विवक्त किया है खनन, प्रवेधन और आखनन, खनन क्या है, खनन को भी दो भागों में एक विवरत खनन और एक कूप की खनन, और प्रवेधन और आखनन, इस तरीके से खनन, प्रवेधन और आखनन, इस तीन प्रिकास से इसमें विभक्त किया गया है, इनमें अंतर क्या है, चलिए आगे देखते हैं, आगे के questions में, next question देखिए, जब खनीच निस्करशन उपरी सतय को हटा कर किया जाता है, ऐसा खनन किस प्रकार का खनन कहलाता है, यानि धरातल का थोड़ा सा हिससा खोदा और हमने अपने खनीच को निकाल लिया, तो ऐसा जो खनीच निस्करशन होता है, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है, वीव प्रत खनन कहलाता है, नेक कोशन देखिए, धरातल पर गहराई में पाए जाने वाले खनन प्रक्रिया अपनाई जाती है, जब उपरी परत को थोड़ा सा खोदने पर कोई खनिजना मिलता है, तो हम उसको क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा खोदते हैं, एक बड़ा सा कुवा बना लेते हैं, बड़ी करी खानी को देते हैं, तो ये क्या है, ये कौन सा, किस प्रकार का खनन कहलाता है, ये कहलाता है, कूप की खनन, आपको पता है, कूप यानि क्या होता है, कूप यानि कुवा होता है, तो कूप की खनन, जिसमें हम धरातल में गहराई में पाए जाने वाले खनिजों के निस्कर्शन प्रक्रिया को अपनाते हैं जिस चीज के लिए वो क्या कहलाता है कूप की खनन कहलाता है कूप की खनन धरातल में अत्यंत गहराई में पाए जाने वाले खनिजों जैसे पेट्रोलियम प्राकर्तिक गैस आदी के निस्कर्शन के लिए किस प्रकार का खनन किया जाता है तो देखिए क्या होता है तो बहुत ज़्यादा गहराई पर अगर कोई चीज पाई जाए तो उसके लिए आप थोड़ी सी खान खोदना या फिर कुआ खोदना वो संभव नहीं हो पाता है उससे खनिजों कालना तो उसके लिए क्या किया जाता है उसके लिए ड्रिलिंग की जाती है क्या किया जाता इसे खनी जो धराते लिए सतय पर ही मिल जाते हैं, जैसे कि मिटी, इनकी निसकर्षन के लिए किस प्रकार की निसकर्षन विदिका उप्योग किया जाता है? यानि इनका उप्योग करने के लिए हम इसको निकालते हैं, तो किस प्रकार की विदिका उप्योग किया जाता है? क्या कहते हैं उस विदिकों? उसको कहते हैं आखनन, ऐसे खनी जो धराते लिए सतय पर ही मिल जाते हैं, उनके इसकर्षन को आखनन विदिके द्वारा उप्यो किया जाता है, चलिए, नेक कोशन देखिए, खनीजों का अजायब घर किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है, राजस्थान को, राजस्थान को खनीजों का अजायब घर कहा जाता है, नेक कोशन देखिए, भारत में सरवाधिक खनीज भंडार किस राज्ये में हैं, भारत मे जारखंड में पाए जाते हैं, भारत में वोलेस्टो नाइट और जस्पर खनीज उतपादन में किस राज्य का एक अधिकार है। अधिकार का मतलब क्या है यहां पर उत्पादन में मतलब जो राजे है उसके अंदर वॉलेस्टो नाइट और जस्पर पूरी तरह वहीं पाया जाता और भारत में कहीं नहीं पाया जाता है। ताजमहल के निर्माण में उपयोग किये गए संगमर्मर के पत्थर का उत्पादन किन खानों से किया गया था। जो की नाग और जिले राजेस्थान के अंदर इस्तित हैं। भारत का कितना प्रतीसत जस्ता राजेस्थान में मिलता है। कितना होता है निर्माण में प्रतीसत जो है भारत का भारत में जितना जस्ता पैदा होता है। और इसको और जो होकर देखते हैं तो एक साड़नी देखते हैं राजेस्थान की। तो राजेस्थान आपको पता है वालेड बालस्टोनाइट और जस्पर तो कोई तरे राजेस्थान में ही पाए जाते हैं। जस्ता आपने देखा अभी 99% फुलोराइड, जिपसम और मार्भल भी यहाँ पर 90% से उपर पाये जाते हैं एसबस्टेस, घिया पत्थार, सीशा, रॉक्स, फास्वेट यह भी यहाँ के मुख्य पाये जाने वाले खनीज हैं राजिस्थान के अंदर चलिए यह राजिस्थान से सम्बंदित सार्नी है, इस बाथ का याद रखेगा नेक कोशन देखेअ राजिस्थान में धात्विक खनीज कहां पाये जाते हैं, यानि किन जिलों में पाये जाते हैं तो देखिए इसके लिए डारेक्टलि एक सार्नी देख लेते हैं शी साजस्ता कहां पाय जाता है भीलवाडा, उदैपुर और राजसमन्द में, तामबा कहां पाय जाता है जुनजुनु, सीकर, अलवार और डुंगरपुर में, लोवायस कहां पाय जाते हैं, जैपुर, जुनजुनु, उदैपुर और भीलवाडा में, टंग्स्टन कहां प आधात्विक खनीज न कंजिलों में पाए जाते है तो देखिए इसमें रॉकis admit और देखिए इसमें ब्लॉक फासफैट 5 यहां पर जो कहनीज दीएं यह मुख्छे नहीं केवड हो उनक स्थानल यहां पर दी गाई हैम उसक्राइमीत तो देखिए जैसा लमेर, नाग और बाडवेर में हैं, घिया पथर आपका उदैपूर, भीलवाड़ा, दूंगरपूर और दौसा में पाया जाता है, वालेश्टोनाइट इसके बार में बहुत पूंचा जाता है, और ज्यादा रिपीट तो नहीं हुआ है, लेकिन एक बार ये कोशन आ चुका है, तो ये इंपोर्टन पो सकता है, सिरोही, अजमेर, उदैपूर और पाली में वालेश्टोनाइट पाया जाता है, ये इंपोर्टन इसलिए है क्योंकि राइजिस्थान में ही होता है वालेश्टोनाइट, इसी तरह लेगनाइट जिसको ये केस का हो है, कोईले का हमारे राजिस्टान में जो सबसे उत्तम प्रिकार का जो कोईले का खनीज पाया जाता है वो लिगनाइट फॉर्म में पाया जाता है और लिगनाइट कहां मिलता है बीकानेर, बाडमेर और नागोर में ये भी काफी important point है संगमरमर, राजसमंद, नागोर, उदैपूर, जैपूर और बांसवाड़ा आपको पता है नागोर से ताजमेहल, नागोर की कौन जी, मकराना की खनों से क्या बना था, ताजमेहल करने बना हुआ था, ग्रेनाइट कहां मिलता है, जालोर, जैसलमेर, पाली और सिरोही में और बलवापत्त, जोदपूर, भूंदी, भीलवाडा, धौलपूर, कोठा और चित्तोरगर में, उर्जा संसाधनों का वर्गी करन किस आधार पर किया जाता है, तो नवीनी करन की आधार पर और परंपराओं की आधार पर, यानि किसी चीज़ का, किसी उर्जा संसाधन का नहीं हो सकता है, इस आधार पर किया जो सकता है, दूसरा किस पर परंपरा के आधार पर, यानि वो परंपरा अगर स्रौथ है या नहीं है, यानि पहले से ही उसका यूच किया जा रहा है, या उसका किया जाने लगा है, उस आधार पर इनका उर्जा संसाधनों का नवीनी क और परमपरा के आधार पर वर्गी करण किया जाता है। नवीनी करण के आधार पर उर्जा संचादनों को कितने भागों में वर्गी करण किया जाता है। नवीनी करण आधार पर जल विद्धुत, सौर उर्जा, पवन उर्जा, बायो गैस, बायो मांस और ज्वारिय उर्जा को किस प्रकार के उर्जा संचादन माना जाता है। तो देखिए सौर उर्जा को ही ले ले दें। आज सौर उर्जा जितनी सौरे की जितनी रौसनी आ रही है आप यूज करिए, कल से वो फिर से नहीं उतनी ही आएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ? वो नवीनी कर्ण है या नव्य कर्णी उर्जा संचादन हैं। नवीनी कर्ण के आधार पर कोईला, खनीश देल, प्राकर्टिक गैस, यूरीनियम और थोरियम को किस प्रकार के उर्जा संचादन माना जाता है? तो देखिए, कोईला है, हमारे पास एक लिमिटेड स्रॉथ है, अगर वो खतम हो गया, तो फिर उसका कोई नवीनी कर्ण संबब नहीं है, तो यह ऐसे स्रॉथ क्या है? अनव्य कर्णी उर्जा संचादन हैं। तो देखिए, दो भागों में वर्गी करत किया जाता है, एक परमपरागत और एक गैर परमपरागत उर्जा संचादन हैं। अनव्य कर्णी उर्जा संचादन हैं। तो जिनका पहले से उप्योग हो रहा है, वो कैसे कहलाते हैं? परमपरागत उर्जा संचादन और जिनका नहीं हो रहा है, जो अभी हाल में स्टार्ट किये गए हैं। उर्जा संचादन के तोर पर यूज करना वो क्या कहलाएंगे? गैर परमपरागत उर्जा संचादन। चलिए, नेक कोशन देखिए, परमपरागत उर्जा संचादन कौन से हैं? तो हम सभी जानते हैं कोईला, खनीज, तेल, प्राकरतिक गैस, जल विद्ध होती, ये सभी क्या हैं? परमपरागत उर्जा सौथ हैं जिनको हम बहुत समय से यूज कर रहे हैं। ये कैसे हैं? ये परमपरागत उर्जा संचादन हैं जिनको हम बहुत समय से यूज करते आ रहे हैं। यूज किया जाने लगा हैं। तो इसके वज़े से ये क्या कहलाते हैं? ये गैर परमपरागत उर्जा संचादन कहलाते हैं। नक कोशन देखिए। कोईला खनीज अइसकों के नाम क्या है? कोईला खनीज अइसकों के नाम क्या है? यानि koala को जो हम निकालते हैं तो किस-किस तरीके से उसका कच्छे माल की रूपने हो निकलता है तो सबसे किसमे निकलता है एंत्रासाइट, बिटोमिनस, लिगनाइट और पीट इसमें जो ये चार टाइब की किसमे कोईला खनीज की निकलती हैं एक एंत्रासाइट होता है, बिटोमिनस होता है, लिगनाइट होता है और पीट होता है सबसे उत्तम प्रकार का कोईला खनीज एसक कौन सा है? जो हमने अभी चार नाम पढ़ें, उसमें सबसे उत्तम प्रकार का कोईला किसमें से निकलता है? तो किस में से निकलता है उस एंत्रासाइट में से निकलता है कि उसमें 80% कार्बन होता है और सबसे कम दुआ देता है तो ऐसा जो मैटरियल होता है जिसमें सबसे ज़्यादा अविलेबल होगा कोईला जलनी के लिए जो किसमें हैं एंत्रासाइट में उसमें 80% कार्बन और जाती है हमने जो चार नाम पड़े ठीक है उन में राइस्थान के अंदर जो सबसे बैस्ट किस्म का जो कोईला में पाया जाता है वो कौन सी किस्म होती उन चारों में से तो वो है लिगनाइट लिगनाइट जो सबसे अच्छी क्वालिटी का जो लिगनाइट है वो प्रवीक्ता में एक अच्छा उप्योग नहीं माना जाता पर्यावरण की द्रश्टी से क्योंकि ये बहुत ज्यादा प्रोदूर्शन पैदा करता है। राजिस्थान के इसाब से ये काफी important question है, ये देखिए, विकानेर के बर्सिंग सर वेपालना में और बाड मेर के जलीपा, कपूर अडी और गिरल में इसका खनन किया जाता है, नेक question देखिए, राजिस्थान के प्रमुक्तापिय उर्जा संहियंत्र कहां इस्थित है, तो वो हम सभी जानते हैं, कोटा और सूरतगर में इस्थित है, नेक कोशे देखिए, भारत में सर्व प्रथम खनीज तेल कहां खो जा गया, भारत में सर्व प्रथम खनीज तेल कहां खो जा गया था, तो ये खो जा गया था, असम में सर्व प्रथम खनीज तेल कहां खो जा गया था, नेक कोशे देखिए, भारत का प्रमुक्त खनीज तेल उतपादक छेतर तो ये क्या है ये है Bombay High ये Bombay नहीं है ये Bombay High है जो अरब सागर में इस्तित है यहाँ पर खनिश देल का मुख्य उत्पादन छेतर यहाँ सबसे जदा खनिश देल भारत में निकाला जाता है नेक कुशन देखिए राजिस्थान में खनिश देल का उत्पादन कहां किया जाता है तो ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और से कंसर्णिंग कोशन बहुत बार आया है खासकर मंगला जो ओयल रिफाइंडरी है उसके उपर राजिस्थान के पशिम भाग में इसका होता है और कहां कहां होता है बाड मेर बंगला सरस्वती ओयल फिल्ड में और जैसल में गोटारू तनोट मनिहारी और टिबा में और बिकाने और जालोर में ये किया जाता है खनिश देल का उत्पादन कहां कहां किया जाता है बाड म जैसल मेर विकानेर और जालोर में बाड़ मेर के अंदर मंगला और सरस्वती वाइल फील्ड है और जैसल मेर के अंदर घोटारू, तरनोट, मनिहारी और टिब्बा है ठीक है चलिए नेक क्वेशन देखिए भारत के सर्व प्रमुक जल विद्धुत ऊड़ जाएं चैयंत्र क कौन से हैं तो कौन से हैं भाकडा नागल परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना और हीरा कुंड परियोजना आपको पता है हीरा कुंड भारत का सबसे बड़ा डैम परियोजना भी है इसकी जो डैम है ये सबसे बड़ा डैम क्या है चार हजार आट सो के लगभग मीटर सम्टिंग इसकी लेंद है किसकी डैम की तो हीरा कुंड परियोजना भाकडा नागल परियोजना दामोदर गाटी परियोजना यह बहुत इंपोर्टेंस रखते हैं हमारे भारत के लिए जल विदू तूर्जा सेंत्र के दौर पे नैक क्वेशन देखिए राजिस्थान की सर्व प्रमुक जल विदू तूर्जा सेंत्र कौन सा है राजिस्थान की सर्व प्रमुक जल विदू तूर्जा सेंत्र कौन सा है तो राजिस्थान में कौन सा है चंबल गाटी परियोजना जो है और माही बजास सागर परियोजना यह जो है चंबल और माही तो जम इसके बारे में हम सभी जानते हैं कि ये कहा स्थित है? कहां स्तित है? कोटा के निकट रावद भाटा में परमान उर्जा सेन्त रिस्थापित है नहें क्यूशन देखिए किस राज्य की मौनोजाइट मिट्टी में थोरियम पाया जाता है? थोरियम क्या है? एक रैडियो एक्टिव मेट्रियल है जिससे energy gain की जा सकती है, ये एक उर्जा श्रौत के रूप में काम लिया जाता है इसको जैसे uranium का लिया जाता है, वैसे ही thorium को भी यूच किया जाता है और ये कहां किस राज्य में पाए जाता है मिट्टी में? केरल की मिट्टी में, केरल की जो मोनोजाइट मिट्टी है, वहाँ पर ये थोरियम पाय जाता है और इसको किस विदी से लिया जाएगा? इसको आखनन विदी से लिया जाता है किस विदी से आकनन का आपको पता है कि ऊपर जो मिटी में होता है उसको किस विदी से लिया जाता है आकनन विदी से लिया जाता है तो ठीक है चलिए नहीं कोईशन देखिए भारत में यूरीनियम किस राज्ये में सरवादिक पाया जाता है भारत में यूरीनियम जो है वो कि राजे में सरवादिक पाया जाता है, तो सबसे ज़्यादा जहारखंड में पाया जाता है, दूसरे नुमबर पे राजिस्थान में पाया जाता है, और यही करम किसका भी है, यही करम खनिज जो पदार्त है, सरवादिक जहारखंड में भारत के अंदर पाया जाते हैं, और र राजिस्थान के किंजलों में पवन उर्जा के लिए विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है यह काफी important question है इसको देख लिजे यह है जैसल मेर और प्रताबगर जो है जैसल मेर और प्रताबगर जो जिले हैं राजिस्थान के इन में पवन उर्जा की विकास की प्रबल संभावना हैं क्योंकि यहां हवाएं काफी त्रीदी से चलती हैं और भारत के जो तट्ये छेत्रे यहां पर भी प्रबल संभावने व्यक्त की गई हैं यहां पर पवन चाकियां भी काफी मात्रा में लगाई जा चुकी हैं है ना चलिए नेक question देखिए किन कटिबंदिय छेत्रों में सौर उर्जा की विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है किन कटिबंदिय छेत्रों में सौर उर्जा की विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है तो देखिए कटिबंदिय छेत्र उस्ट कटिबंदिय छेत्रों के जो देश हैं उसमें इसकी प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है सौर उर्जा के विकास की कहां की जाएगी उस निकटी बन दिया छेत्रों में की जाती है next question देखिए सौर उर्जा का अपयोग बिजली उत्पादन के अतरक किस में सामने तह किया जाता है सौर उर्जा का उफ्योग विजली उत्पादन के अत्रेक्ट किसमें सामने तह किया जाता है किसमें किया जाता है सौर कूकर और सौर तापक आदिवी में किया जाता है यानि इसको ताप्य उर्जा के तोर पे भी डारेक्ली यूज किया जा सकता है ठीक है इसमें विजबी उत्पादन के अलावा क्या किया जाता है सौर कुकर और सौर तापक की रूप में भी इसका यूज किया जाता है ये था आपके इस चैप्टर का अंतिम कोशन और इसी के साथ होता है ये चैप्टर समाव क्लास 8 का चैप्टर नमबर 6 और चलिए बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है आर्थिक क्रियाएं किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाता है आर्थिक क्रियाएं वे क्रिया कलाब जिसमें व्यक्ति स्वैम परिवार के भरन पोशन और धन प्राप्ति हीतु करता है यो कैसी क्रियाएं कहलाती है? आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं. नैकोशन देखिए. आखेट करना, भोजन संग्रहन करना, पसुपालन करना, मचली पकरना, कृसी करना, खननादी को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है? आखेट, भोजन, संग्रहन, पसुपालन, म अश्री पकर्णा कृसी खनन आदी को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है तो ये किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं हैं ये सभी कैसी क्रियाएं हैं प्रात्मिक आर्थिक क्रियाएं हैं ने कोशन देखी उध्योगों को किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं माना ज व्यापार परेटन वे संचार को किस प्रकार की आर्थिक क्रिया माना जाता है। तो यह कैसी क्रियाएं हैं? यह सभी आपके तिर्थेक आर्थिक क्रियाएं हैं। नेक क्वेशन देखिएं उध्योग अत्वा विनिर्मान किसे कहा जाता है? उध्योग अत्वा विनिर्मान किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? कच्चे माल द्वारा उप्योगी वस्तु निर्मान का कारक एकाई यानि हम अगर किसी जगहें पर कच्चे माल द्वारा किस उपयोगी वस्तु का निर्मान करते हैं, ऐसी कोई इकाई, ऐसा कोई कार खाना, ऐसी कोई जग है, वो क्या कहलाती है, वो उध्योवत्वा विनिर्मानिकाई कहलाती है, नैक क्वेशन देखिए, विध्याले इस तर पर वेबसाइक सिक्षा का पाठेकरम लागुप की सूजन के तहत किया गया है, तो देखिए, हमारे देश में बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, और इस बेरोजगारी को कम करने के लिए क्या किया गया है, पाठेकरम लगाए गया है, विध्याले इस तर पर ताकि विक्तियों को टेक्निकली सक्षर किया जा सके, उनको स्वेरोज स्वैरोजगार को बढ़ावा देनी ही तो कौन-कौन से कारेक्रम चलाए जा रहे हैं। तो यह सभी कैसे हैं? यह सभी वो कारेक्रम हैं जो सरकार द्वारा स्वैरोजगार को बढ़ावा देनी के लिए किये जा रहे हैं। जाते निणे हैं। सरकार के पास हैं, निजी के पास है, किसे के अन्नी के पास है। तो कि कौन के आधार के रहे हैं कि बढ़ावा देनी हैं। उध्योगों का वर्दिकर्ण, आकार के आधार पर कौन-कौन से भागों में किया जाता है, तो कौन-कौन से भागों में किया जाता है, कुटिर उध्योग, लगू उध्योग और व्रहत उध्योग, कुटिर यानि क्या होता है, कुटिर यानि घर, यानि कुटिर यानि पहले जमाने में क्या होता था कुटिया हुआ करती थी चोटे चोटे घर हुआ करते तो कुटिर का अर्थ क्या है कुटिया यानि छोटा सा घर यानि घरीलू उद्योग जो होते हैं उनको कुटिर उद्योग कहते हैं और लगुद्योग और व्रहत उद्योग इस प्रकार से उद्य इसको देखें, छोटे पैमाने पर परिवार के सदस्यों की साहता से अपने घर पर चलाए जाते हैं, ऐसे उध्यों क्या कहलाते हैं? और मसीनी भी ज़्यादा बड़ी नहीं होती हैं, चोटी चोटी होती हैं, तो ऐसे उध्यों क्या कहलाते हैं? लगुँद्ध्гов कहलाते हैं और जब इनका एकज्ञामपल देखें तो वो क्या हैं? अपका इपन फोड़ी और गहलाते हैं? जब देखें तो सीमेन्ट उड्योग सभी कैसे हैं ये और वुझ्थ के उधारण है नेके कॉस्ट है स्वामित्व के आधार पर उध्योग को कितने भागों में वर्गिकरत किया गया है स्वामित्व के आधार पर उध्योगों को कितने भागों में वर्गी करत किया गया है तो कितने भागों में वर्गी करत किया गया है इनको चार भागों में वर्गी क्रत किया गया है, निजी छेतर उध्योग, सर्वजिनिक छेतर उध्योग, सहियुक्त छेतर उध्योग और सहकारी छेतर उध्योग, कौन-कौन से निजी छेतर उध्योग, सर्वजिनिक छेतर उध्योग, सहियुक्त छेतर उध्योग और सहका सामित्व के अधार पर चार प्रकार से उध्यों को वर्गिकरत किया गया है नेक प्वेशन देखिए निजी छेत्र के उध्यों किसे कहा जाता है निजी छेत्र के उध्यों किसे कहा जाता है तो निजी से भी आप समझ में आ रहे हैं हमने क्या कहा था हम इसको सामित्व के एक या एक से अधिक वेक्तियों के सम्हू द्वारा संचालित स्वामित वाले जो उध्योग होते हैं उनके संचालन भी उनी के द्वारा किया जाता है और स्वामित भी उनी के द्वारा किया जाता है ऐसे उद्ध्योग क्या इसे कहलाते हैं उनको निजी छेत्र के उद्ध्योग कहा जाता है नेक कोशन देखिए सार्विंग छेत्र के उद्ध्योग यानि पब्लिक सेक्टर जो हैं उनको ऐसे उद्ध्योग कौन्चे होते हैं संयुक्त छेतर के उद्योगों का सामित वे संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो यह देखिए इसमें government और non-government यान गैर सरकारी और सरकारी दोनों ही वेक्तियों का सम्हूं होता है और इसलिए सहिंत चेतर के उद्योग इनको कहा जाता है तो राज्यों और व्यक्तियों के सम्हों द्वारा जिसे मारूती उद्योग लिमिटेडिस का एक अच्छा उद्वारन है तो ये कैसा उद्योग है ये सहिंत चेतर के उद्योग है जा राज्यों और व्यक्तियों के सम द्वारा, इसका संचालन और स्वामित्व कीया जाए। जा रहा है, उन्हीं के द्वारा संचालन किया जा रहा है, तो ऐसे उद्योग सहिकारी छेत्र के उद्योग कहलाते हैं, जैसे सामने तक कच्छे माल उत्पादकों, या पूर्तिकारों, कामगारों, अत्वार दोनों द्वारा जैसे आनंद मिल्क डेर, यूनियन लिमिटेड ह हो गया है, सरस्देरी हो गया, इसमें क्या होता है, जो लोग कच्छा माल प्रोवाइड कराते हैं, जो लोग उसमें काम करते हैं, उन्हीं के द्वारा उसको संचालन भी किया जाता है, और उन्हीं के पास उसका स्वामित्वे भी होता है, तो ऐसे छेत्र के उद्योग कैला गया है तो देखिए क्रिशी आधारित उद्योग, समुद्र आधारित उद्योग, खनीज आधारित उद्योग और वन आधारित उद्योग, ये कौन-कौन से उद्योग हैं कच्चे माल के उपर आधारित, क्रिशी आधारित, समुद्र आधारित, खनीज आधारित और वन किस प्रकार के उदारण है अगर हम उद्योगों को कछ्चे माल का आधारित उसमें वर्गिकरण में देखें तो जो एक खादसमसादन है सक्करवनस्पती तेल, सूती वस्त्र डेरी उत्पाद वह चमणा उद्योग जैसे उद्योग है ये किस प्रकार के गया कि चमड़ा उद्योग किस किस प्रिकार के कच्छे माल पर आधारित उद्योग गये तो यह देखिए किसी आधारित उद्योग है ने कोशन देखिए क्योंकि आपको पता है क्रसी के अंदर क्या आता है क्रसी के अंदर पसु पालन भी इन्वाल होता है क्रसी के अंदर के आधारित मस्चे तेल खनिज प्रिश्वसकर्ण उध्योग किस प्रकार के उध्योग हैं। आधार भूत उध्योग किसे कहा जाता है। आधार भूत उध्योग किसे होते हैं। राजिस्थान में कुटिर एवं लगू उध्योगों के विकास है तो राजिस्थान लगू उध्योग निगम किस प्रकार कारे करता है। ये निगम रियायती दरों पर रेंड प्रोवाइड कराता है। तो राजिस्थान लगू उध्योग निगम उध्योगों के लिए क्या क्या करता है। निगम रियायती दरों पर रेंड प्रोवाइड कराता है। तक्निकी सहयता मुहिया कराता है और विपरण यानि उनको बेचने की क्रेविक्रे की सुधाय प्रदान करता है। नेक क्योशन देखिए। लगू व्यकुटिर उध्योगों के प्रमुक समश्चाएं कौन सी हैं। वित्य संसादानों की कमी, कच्चे माल की कमी, सीमित बजार, उत्पाद गुणवत्ता, उर्जा की कमी, अफ्सिष्पदार्दों का उप्योग आदी। ये क्या हैं? ये लगूवे खुटिर उध्यों की प्रमुक समश्चाएं हैं। चलिए, नेक क्योशन देखिए। जैसलमेर और जोधपूर की कौन सी खादी प्रसिद्ध है? जैसलमेर और जोधपूर में जो खादी बनाई जाती है, वो कौन सी ऐसी खादी है जो बहुत प्रसिद्ध है? और वो है मैरीनो खादी. इसको क्या कहा जाता है? मैरीनो खादी है जो जैसलमेर और जोधपूर की बहुत प्रसिद्ध है राजस्थान में. ने कोशन देखिए, उनी खादी से निर्मित प्रसिद बरडी राजिस्थान के किस जिले से सम्बंदित है? तो किस जिले से सम्बंदित है? जैसलमेर से, राजिस्थान के जैसलमेर जिले में उनी खादी से बरडी बनाया जाता है, ठीक है? चलिए, ने कोशन देखिए, राज राजिस्थान के किस जिले के कमबल पिरसिद्ध हैं। तो उनी कमबल कहां बनाया जाते हैं। विकानेयर के जो कमबल हैं वो बहुत पिरसिद्ध हैं राजिस्थान के। नेक कोश्चन देखे, खादी वे ग्राम उद्धोग संस्थानों में सूती, उनी वे रिस्मी धागों से बनी वस्तों के आतर किसका कारे किया जाता है? खादी और ग्राम उद्धोग संस्ताओं में नाम से अगर देखा जाए तो हमें ऐसा लगता है किवल खादी का काम किया जाता होगा यानि वस्त्रों का काम किया जाता होगा इससे ज़्यादा नहीं होता है यहां सूती उनी वरिस्मी धागों से बनी वस्तों के अलावा भी कारे किया जाता और वो कौन से कारे हैं मदुमक्खी पालन अगर्वत्ती निर्मान चर्म उध्योग के अंतरगत जूते चपल पर्स थैले आदी जो बनाई जाते हैं सब कैसे आते हैं यह किसमें आते हैं यह खादी वे ग्राम उध्योग संस्ताओं के अंतरगत आते हैं क्या क्या आते हैं मदुमक्खी पालन अगर्वत्ती निर्मान चर्म उध्योग से समंदिन जैसे जूते चपल पर्स थैले आदी बस्तों का जुर्मान कार रहे हैं ये सभी खादीवे गराम अद्यूग संस्ताओरों के आता है, चलि, नेक कुशन देखिए, बुनकरों को सरकार द्वारा किन कारेकरों के तहत साहता प्रदान की जाती है? तो देखिए, इन में जो कारेकरम हैं, ये काफी important है, एक इकरत ग्रामिन विकास कारेकरम और वावास योजना यह दो एक विशिष्ट कारेकरम है जिनके मारफद सरकार बुनकरों को विशिष्ट सहता प्रदान करती है नेक कोशन देखिए राजिस्थान में किन छेत्रों में गन्ने के रच से गुडवे खांडशारी का निर्मान किया जाता है वो यह कि मौसमी उद्ध्योग किसे कहा जाता है तो देखिए इस चीज को आप इस प्रिकार से समझ सकते हैं जब गन्नी की फसल होती है क्या होती है गन्नी की फसल होती है तो जब गन्नी की फसल होगी तभी तो गुड़ बनेगा तभी तो खांडशारी बनेगी तभी तो सक्कर का निर्बान होगा तो क्या हुआ गन्नी की फसल के उपर आधारित हो गए ये उध्योग तो ऐसे इस्तिति में क्या होगा जब गन्न पूछा जाता है बाकाइदा कि इन में से मौस में उद्योग कौन सा है तो ऐसे उद्योग जो एक पर्टीकुलर समय में एक निश्य समय में ही चलते हैं जैसे कि सक्कार उद्योग, गुरु और खांड़सारी का उद्योग यह कैसे टाइम पर चलेगा जब आपके गन्नी की फ खेत्र अधिकत यांपई रायस्थान के किन खेत्रों के गानि खेत्र अधिक हैं तो किन खेत्रों में अधिक हैं अलवर, भरतपूर, सवाई, मादोपूर, जैपूर आदि के जहां हैं तो सब्सक्रा में पहुत China बहुत जैदा हहते fire मात ला तो राजिस्तान के अलवर भरतपुर, सवाई माधुकुर और जैपुर जैसे छेत्र हैं, वहाँ पर तेल घाणी छेत्र सरवादिक हैं. ने कोश्यन दिखें, राजिस्तान के किस जिले में मूंफली के तेल की खल निर्मित की जाती है? राजिस्चान के किस जिले में मुंफली के तेल की, जाद रखे, सुरसों के तेल की नहीं, मुंफली के तेल की खल निर्मित की जाती है, तो कहां पर की जाएगी, अजमेर साइड में, क्योंकि अजमेर में यहां इसकी पैदावार होती है, तो अजमेर में कोटा बूंदी बार पाली में भी तिली के तेल की खल बनाई जाती है लेकिन अजमेर में किसकी बनाई जाती है मुंगफली की अलवर जैसे छेत्रों में किसकी है वहाँ पर आपको सरसों की मिलेगी खल यहाँ पर आपको अजमेर में मुंगफली की मिलेगी और कोटा बूंदी बारा और पाली में तिल्ली के तेल की खल मिलती है चलिए नहीं कोशन देखिए राजिस्थान के जैपुर जिले में इस्थित जोहरी बजार किस हेतु विश्व प्रसिद केंदर है देखिए ये कोशन रिपीट हुआ है और ये कोशन आभी चुका है तो इस चीज को याद रखेगा ये किस के लि अभुसणों रत्नों के लिए ये जो जैपुर का जोहरी बजार है वो सोने चांदी है कि अभुसणों रत्नों के लिए बहुत प्रसिद है विश्व प्रसिद ये केंदर है राजिस्थान का नेक कोशन देखिए राजिस्थान में लाल पत्थर किस जिले में पाया जाता है तो देखे लाल पत्थर के आपने बहुत सारे कारखाने देखे होंगे चलते हुए ये धौलपूर एरिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है राइस्थान में जो लाल पत्थर है वो किस जिले में सरवादिक पाये जाता है धौलपूर में इसी तरीके से नेक कोशन देखिए, राजिस्थान में संग्मर्मर का पत्थर किस जिले में पाये जाता है, राजिस्थान में संग्मर्मर का पत्थर किस जिले में पाये जाता है, राजिस्थान में कई जिलों में ये पाये जाता है, राजिस्थान में कई जिलों में ये पाय में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है राजिस्थान में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है देखे लाल पत्थर किस में पाया गया था धौलपूर में और पीला पत्थर जैसल मेर में पाया जाता है पीला पत्थर कहां पाया जाता है जैसल मेर में नेक कोशन राजिस्थान में कोटा इस्टॉन किस जिले में पाया जाता है तो देखे इसके तो नाम से ही निश्चित है ये कहां पाया जाएगा कोटा इस्टॉन कोटा यानि कोटा में पाया जाएगा तो कोटा इस्टॉन कोटा में मुख्यत है पाया जाता है इसलिए इसको फोटा स्टॉन कहा जाता है नेक कोशन देखिए राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर जो है वो किस जिले में पाया जाता है? किस जिले में पाया जाता है? जाल और में जाल और में ग्रेनाइट पच्था राजधान के अंदर पाया जाता है नेक कोशन देखिए सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट कोशन है सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है तो सूती वस्तों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है यहां भारत की बात की जा रही है और सूती वस्तों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है नेक कोशन देखे राजिस्थान का सबसे प्राचिंतम उद्योग किसे माना जाता है तो सबसे प्राचिन्तम उद्योग कौन चाहे? बस्त निर्मान का उद्योग. राहिस्तान का जो सबसे प्राचिन्तम उद्योग है वो बस्त निर्मान को, बस्त निर्मान जो उद्योग है उसको माना जाता है. नेक कोशिन देखिए भारत में सूती वस्त्रों का सरवाधी कुत्पादन कहा होता है भारत में सूती वस्त्रों का सरवाधी कुत्पादन कहा होता है तो कहा होगा वो होता है महराष्ट और गुजरात में भारत में जो सूती वस्त है उनका सरवाधी कुत्पादन महराष्ट और गुजार्चित्र में होता है, नेक कोश्चन पर चलिए, राजिस्थान में सूती वस्त्रों से सम्मंदित पहली मील कहां वे कब इस्थापित के गई, तो देखिए, 1889 में अजमेर के ब्यावर में इसको इस्थापित किया गया था, 1889 में सूती वस्तों से सम्मंदित जो पहली मील बनी थी, वो कहां थी, 1889 में अजमेर के ब्यावर में इस्थापित की गई थी, नेक कोश्चन देखिए, राजिस्थान का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है मैंचेस्टर, यह है भीलवाडा, राजिस्थान क वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है तो राजिस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है तो राजिस्थान की वस्त्र नगरी कौन सी है वो भी भीलवाडा ही है राजिस्थान की मैंचेस्टर और राजिस्थान की वस्त्र नगरी कौन सा है भीलवाडा जिले को कहा जाता है इस की साथ जब राइस्तान की जैसे वस्त्रों के लिए जैसे भीलवाड़ा फेमस है वैसी हमारे भारत में अन्य कई अलग लग चीजों के लिए फेमस हैं जैसे धाका की मलमल मसूली पटनम की छीट काली कट के केलिंग को और बुरहानपूर सूरत और बढ़ी दरा के सुनहरी ज जरी का काम ही दो यह विस्विच्विच्वा चेत्र हैं यह हमारे भारत के वो चेत्र हैं आस पास के जो मलम विस्वषित हैं वस्त्रों के बाहदे में धाका की मलम मसूली पटनम की छींट काली कट के केलिंग को, बुरहानपूर, सूरत और बरुद्रा के सुनहरी जरी, ये सभी विश्व विच्छात हैं अपनी अपनी जगे पे, ये कोशन आपके जो सीटेट में हैं, ये दो बार आ चुका है, कितनी बार दो बार आ चुका है, तो ये छोटा कोशन है, ये फिर सीमेंट बनाने ही तू प्रियास किया गया, भारत में जो सरवपर्थम कब वे कहां पर समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने ही तू प्रियास किया गया था, तो कहां किया गया था, ये 1904 में मदरास के अंदर किया गया था, भारत में जो समुद्री सीपियों से सीमेंट ब भाज मिलेंगे तो यह समुद्र कहां मिलेगा आपको समुद्र टो आपको Megacity और दक्षणी छेट्रों में इस सहरवाधि मिलेगा तो यह क्या है मदरास ऐसा ही शहर जहां के पास समुद्र टकर पहें तो 1940 में कहां किया गया था मदरास के अंदर समुद्रि सीत्यों से सीमेंट बनाने ही तो पहली बार प्रियास किया गया था नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान राज्य का पहला सीमेंट कार खाना कब वे कहां बनाया गया तो कब वे कहां बनाया गया उन्नी सो पंद्रा में बूंदी जिले के लाखेरी में इसको बनाया गया था पहला सीमें कार खाना जो राइस्थान का था 1915 में इस्थापित किया गया था बूंदी जिले के लाखेरी में कहां पर बूंदी जिले के लाखेरी में सिमेंट कार खाना राइस्थान में पहली बार स्थापित किया गया था 1915 में next question देखी cement उद्योग हे तो कच्चा माल क्या क्या आवश्चक है cement उद्योग के लिए जो कच्चा माल होता है क्या क्या हमें required होता है वो इसमें पूछा गया है तो कौन कौन चाप्योगी है चूना पत्थर चाहिए होता है cement उद्योग के लिए जिपसम चाहिए होता है और कोईला चाहिए होता है तो देखी चूना पत्थर जिपसम बे कोईला आदी जो चाहिए होते है वो cement उद्योग को कच्चे माल के लिए अनिवारत रूप से चाहिए होते हैं नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान के किस जिले को सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्स जिला माना है किस को माना है चितौडगर को क्योंकि यहां पर बहुत मात्रा में इसको तच्चे माल की उपलब देता आसानी से हो जाती है तो इसी वज़े से यह जो छेत रहें इसको सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्स जिला माना जाता है नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान की पहली सक्करमील कब वर किस जिले में इस्थापित की गई थी तो कब की गई थी 1932 में चितौडगर के भूपाल सागर में की गई थी जो वर्तमान में बंद है 1932 में चितौडगर के भूपाल सागर में की गई थी 1932 में जो की राजिस्टान की पहली शक्रमील थी ठीक है और ये वर्तमान में कारेरत नहीं है मलब कारेरत नहीं है बंद हो चुकी है यह सेज किसे कहा जाता है very very important question सेज किसे कहा जाता है सेज बचों उसे कहा जाता है जो तीवर औधोगी के विकास हो रोजगार के साधनों में व्रद्धी के उद्देश्य से विशिष्ट छेत्रों का निर्धारन किया जाता है जो मलब प्रद्धोगी के विकास हो रोजगार जादा हो सके तो इसके लिए हम गौर्मेंट ने क्या किया चोटे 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 चेत्रों में जग्यों को बाढ़ दिया और एक विशिष्ट इस्थान उनका नाम दे लिया तो इस निर्धारन में जो अलगलग छेत्रों के निर्धारन किया गया इसको क्या कहा गया सेज कहा गया अलगलग जो पार्ट है उनको क्या कहा जाता है सेज कहा जाता है तो तीव रोध्धोगी के विकास इब रोजगार के साधनों में व्रद्धी के उद्धेशे से विशिष्ट छेत्रों का निर्धारन जो किया गया है वो क्या कहलाता है सेज कहलाती है ठीक है और जब बात करें राइस्थान का सबसे बड़ा सेज कहां इस्थापित किया गया है राइस्थान का सबसे बड़ा सेज कहां इस्थापित किया गया है तो वह भी हमें पता होना चाहिए राइस्थान का सबसे बड़ा सेज का हुआ है स राजस्थान का सबसे बड़ा सेज है सीतापुरहा जयपूर में चले, नया कोश्चन देखी हिंदुस्थान जिंक लिमिटेड किस जिले में इस्थित है? हिंदुस्थान जिंक लिमिटेड किस जिले में इस्थित है? तो किस जिले में इस्थित है ये? उदयपुर में जो हिंदुसान जिनक लिमिटेड है वो उदयपुर में स्थित है ने कोशन देखी राजस्थान के किन जिलों में राजसाइनिक उद्योगों का कारे मुखित है किया जाता है तो किन जिलों में किया जाता है डीडवाना, कोटा, अलवर, उदैपुर, वस्चित्तोर गड़ादी में इसका कारे सामने तर किया जाता है रासनिक उद्धोगें जो कहां कहां पर हैं डीडवाना, कोटा, अलवर, उदैपुर, वस्चित्तोर गड़ादी में इनका मुखेता कारे किया जाता है राहिष्थान में इंजिनियरिंग वे इंस्ठूमेंट्स उद्धोग किन्चेतरों में किया जाता है तो किन शेत्रों में किया जाता है? यह है कोटा, भरतपुर, जैपुर, अजमेर वे अलवरादी में राइस्थान में इंजिनेरिंग वे इंस्ट्रुमेंट्स उद्योग का कारे किया जाता है और इसी के साथ आपका होता है यह चैप्टर समाप, क्लास एट का, чैप्टर नबर सैवन, तो चलिए स्टाट करते हैं हमीशा की तरब, बिनादेरीक के साथ, question number one है आपका, भारत में पहली जणगर्णा कब हुई थी, भारत में जो पहली जणगर्णा है, वो कब हुई थी? यह शन 1872 इस वी में हुई थी, शन 1872 में भारत की पहली जणगर्णा हुई थी, second question है, भारत की पहली समपूर्ण दोनों question में answer है, तो देखिए भारत की पहली संपून जंगर्णा को ही, वो 1881 में हुई, 1881 में हुई, है नो, चलिए, next question देखिए, पिरतेएक 10 वर्स में किसके दौरा भारतीय जंगर्णा का कारे किया जाता है, पिरतेएक 10 वर्स में जो भारतीय जंगर्णा होती है, वो कार भारतिय जन्गर्णा का कारेक करता है। कौन करवाता है ये भारतिय जन्गर्णा विभाग। तोटल जन्गर्णा है उसका 5.7% जन्गर्णा का राईस्थान में निवास करती है। लगबग कितना है? 6.9 करोड के लगबग है। जन्गर्णा का राईस्थान में निवास करता है। तो जन्गर्णा विरल शेत्र उसे कहा जाता है जहां पर जन्गर्णा कम होती है। जैसे मान लीजे एक किलोमेटर का एरिया है, एक जगे तो पांच ही लोग रहे रहें और एक जगे पांच सो लोग रहें। तो कौन सा सगन होगा, जिसमें पांच सो लोग रहें और जहां एक किलोमेटर में पांच ही लोग रहें वो कौन सा होगा, वो विरल शेत्र होगा, वो जन्गर्णा क्या विरल शेत्र होगा है ना। चल, जन्गर्णा क्या गनत्व किसे कहा जाता है। तो ये क्या है किसी इस्थान की जनसंख्या एवं उसके छेत्रफल में जो संबंद बताता है वो जनसंख्या घनत्व कहलाता है जैसे कि हमारे राजिस्थान में इतने भाग में इतने लोग रह रहे हैं तो वो छेत्रफल के हिसाब से जो संख्या बताई जाएगी वो क्या कहल राजिस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है तो राजिस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है तो राजिस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है तो राजिस्थान का जनसंख्या घनत्व है वो 200 व्यक्ति प्रतिवर किलोमेटर है यानि इसका प्राय क्या हुआ इसका मतलब करते हैं इसी तरीके से जब बिहार की बात करते हैं तो बिहार में तो ग्यारे सो वेक्ति से भी जादा एक किलोमेटर के अंदर निवास करते हैं औस्तन ये क्या है इनका जन्शंक्या घनत्व है इसे राइस्तान का जन्शंक्या घनत्व कितना है दो सो विक्ति प्रति वर किलोमेटर और बिहार का क्या है? बिहार का ग्यारे सो विक्ति प्रति वर किलोमेटर से भी अधिक है चलिए, नेक कोईशन देखी एक गाउं की जन्संक्या हजार है वे गाउं का छेत्रफल पचासवर किलोमीटर है तो गाउं का जन्संक्या घनत्व क्या होगा एक गाउं की जन्संक्या हजार है वे गाउं का छेत्रफल पचासवर किलोमीटर है तो गाउं का जन्संक्या घनत्व क्या होगा देखे, इसमें क्या करना है आपको जनशंख्या में 6 तरफल का भाग दे देना है तो आपको 1 किलोमीटर में लह रहे लोगों की संख्या पता लग जाएगी तो जब हम देंगे, तो क्या निकलेगा? हमारा 20 निकलेगा 20 व्यक्ति पिर्ति वर्ग किलोमीटर जो व्यक्ति पृति वर्ग किलोमीटर है ये क्या है ये जन्शंख्या घनत्व की इकाई है तो 20 व्यक्ति पृति वर्ग किलोमीटर इसका अंसर होगा नेक कोशन देखे राजस्थान राज्य की कुल जन्शंख्या का 10 पृति सथ भाग किस एक जिले में ही निवास करता है राजस्थान में एक ऐसा जिला है जिसकी पूरी जन्शंख्या जो राजस्थान के उसकी अकेला 10 पृति सथ भाग केवल एक ही जिले में निवास करती है तो यह है जैपूर, जैपूर के अंदर राइस्थान की 10% से भी जादा आबादी निवास करती है, नेक कोशन देखिए, राइस्थान राजे की कुल जन्चंक्या का 1% से भी कम भाग किस जिले में निवास करता है, तो यह कौन सा जिला है, यह जैसल मेर है, जहाँ पर राइस से भी कम अबादी इसमें इस्तित है, और क्यों है, क्योंकि यह मरुस्तलिय चेत रहे, यहाँ रहना इतना आसान नहीं है, तो यह छेत फल जादा होने के वावजूद यहाँ पर लोग कम रहते हैं, तो यहाँ पर 1% से भी कम जन्चंक्या निवास करती है, नेक कोशन देख है, RBSC की बुक्स में, और कई बार यह पूचा भी गया है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजेगा, पैश्मी राजिस्तान के मरुस्तलिय भागे की 61% भूमी पर राज्य की कितनी पृतिसत जन्चंक्या निवास करती है, तो कितनी पृतिसत जन्चंक्या निवास करती है, और इस छेत्र का जो ओसत गनत्व है, जन्चंक्या गनत्व है, वो 130 वेक्ति पृति वर्ग किलोमीटर है, देखें, यह कोशन इंपोर्टेंट क्यों है, उसका एक कराण भी है, यह थार मरुस्तल है, जिस जहां पर राजिस्तान का पश्ची में जो भाग है, वो थ थार मरुस्तल, अन्य जित्ते भी मरुस्तल हैं विसुग गिये अंदर, उसमें सबसे ज्यादा सगन जन्चंग के आवाला चेत्र है, अन्य मरुस्तरों के कमपेरिजिज़न में यहाँ पर ज़ादा जन्चं के अघरतिवे हैं, इसलिए यह question बार-बार पूंचा जाता है त पूर्वी समतल मैदानी चेत्र अरावली परवतिये वैद दक्षिन पूर्वी पठार चेत्र और पश्चिमी मरुस्तिले चेत्र में जन्चंक्या घनात्वत किस प्रकार का है तो देखिए इन तीनों की परिस्तितिया अलग अलग है किसकिस की रावली परवतिये पूर्वी पठार चेत्र के वैद दक्षिन पूर्वी पठार चेत्र के वैद तो रहनी के साब से जगन घनात्वत होता है इसी तरीके से अरावली परवतिये वैद दक्षिन पूर्वी पठारी चेत्र के वारे में जब देखते हैं तो यहां मध्यम जन घनात्व है क्योंकि यहां बहुत ज़्यादा अनुकूल नहीं है तो बहुत ज़्यादा पृतिकूल बेनी है इस वज़े से यह विरल जन घनातों वाले चेत्र है नहीं कोशन देखिए राइस्थान राजे के पूर्वी समतली मैदानी चेत्र में कौन से जिले चेत्र है जहां जन घनातों ज़्यादा पाया जाता है कौन से हैं वो देखिए अलवर, भरतपूर, दौसा, धौलपूर, जैपूर, टौंग, सवाई माधूपूर, करॉली और घीलवाड़ा आदी जो जिले हैं यह कैसे हैं यह पूर्वी समतली मैदानी चेत्र के वो हिस्से हैं जहां पर बहुत ज़्यादा सघन क्या पाया जाता है सघन जन संक्या घनत्व पाया जाता है नेक कोशन देखिए राजिस्थान राज्य के पूरू समतली मैदानी चेत्र का जन घनत्व कितना है राजिस्थान राज्य के जो पूरू समतल मैदानी चेत्र है उनके जन घनत्व कितना है तो देखें पेश्यमी राजिस्तान में कितना था? 130 प्रतिवर किलोमेटर और यहाँ पर कितना है? 332 व्यक्ति प्रतिवर किलोमेटर कितना है? लगबग 332 व्यक्ति प्रतिवर किलोमेटर है पूरे राजिस्तान की बात कर रहे थे तो उतका कितना था? 200 प्रति वर किलोमेटर. चलिए. नेक कुश्चन देखिए. निश्चत अवधी में जनसंख्या में हुए बदलाव, कमी या व्रद्धी की दर क्या कहलाती है? निश्चत अवधी में जनसंख्या में जो बदलाव हो व्रद्धी हो या कमी हो उसकी जो दर होती है वो क्या कहलाती है? उसको क्या कहलते है? जनसंख्या व्रद्धी दर कहते हैं. देखिए इसमें क्यों है? इसलिए है क्योंकि जब व्रद्धी होती है तो हम अक्सर बोल देते हैं कि ये तो क्या है? ये आपकी व्रद्धी दर है क्योंकि यहां व्रद्धीदर लगती है, व्रद्धीदर का उपयोग किया जाता है सब्द का, लेकिन जब कमी होती है तो क्या कहेंगे, तब भी यह जंचंक्या व्रद्धीदर ही कहलाती है, इस बात का आप याद रखेंगे, नैक कोशन देखिए, किसी छेतर में, किसी रणात्मक व्रद्धीदर या जंचंक्या पतनिस को कहते हैं, नैक कोशन देखिए, किसी छेतर में, किसी अवदी में, जंचंक्या अधिक हो जाए, तो ऐसी व्रद्धीदर क्या कहलाती है, तो वो रणात्मक व्रद्धीदर क्या कहलाती है, जब घट जाए, कम हो जाए, त तो धनात्माप पुरदिदर बस यह इतना सही अंतर है चलिए ने कोशन देखिए राइस्थान की जन्शंख्या पृदिदर प्रती दसक कितना पृतिसत रही है जो जन्गर्ना 2011 हुई थी उसके हिसाब से राइस्थान की जन्शंख्या पृदिदर है वो कितनी है वो है 21.31 वो कितनी है 21.31 चलिए ने कोशन जन्शंख्या पृदि किन कारुकों पर निर्भर करती है यह काफी इंपॉर्टेंट कोशन है जन्शंख्या पृदि किन कारुकों पर निर्भर करती है तो देखिए यह तीन कारुकों पर निर्भर करती है जर्म, मिर्तिय और कि और प्रवास क्या होता है एक स्तान से दूसरे इस्तान पर कोई व्यक्ति है अगर निवास फ्रिबर्टित कर ले तो उसका प्रवास कहलाते हैं, मतलब वो एक जगे अभी रह रहा है, फिर वहाँ छोड़ के चला जाए हमेशा के लिए, और दूसरी जगे रहने लगे, तो वो क्या कहलाएगा, वो प्रवास कहलाएगा, तो इन तीन कारकों पर जन्शंक्या वृद्धी निर्भार करती है, देखिए, जन्शंक्या में प्राकरतिक वृद्धी किसे कहा जाता है, तो देखिए, हमने तीन कारक देखे थे, जन्व, मिर्थिव और प्रवास, तो इसमें से कौन जी प्राकरतिक गटना है, जन्व भी प्राकरतिक है, मिर्थिव भी प्राकरतिक है, प्रवास तो प्राकरतिक नहीं नेक कोशन देखेे प्रवास किसे कहा जाता है, देखे, हम मैंने अभी आपको बताया भी था, प्रवास किसे कहते हैं, प्रवास वो है, जो किसी व्यक्ति द्वारा अपना इस्थाई रूप से निवास परिवर्तन कर लिया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा अपना इस्थाई रूप से जब निवास परिवर्तन कर लिया जाता है तो वो एक जगे से कम होकर एक छेतर से हट कर दूसरे छेतर में जाएगा तो वहां की वर्दी हो जाएगी और यहां कभी हो जाएगी तो प्रवास भी जंशंख्या में एक बहुत महत्पून कारक होता है तो प्रवास किसे का जाता है? किसी व्यक्ति द्वारा अपना इस्थाई रुप से निवास परिवर्तन को कहा जाता है next question देखिए, उत्प्रवास किसे कहा जाता है, उत्प्रवास किसे कहा जाता है, तो देखिए, उत्प्रवास वो है, जब एक इस्थान से किसी व्यक्ति के जाने को उत्प्रवास कहते है, देखिए, इस जगे आप कोई व्यक्ति रह रहा है, और वो इस जगे जा रहा है, तो जब यहां के लिए पूंचा जाए कि यहां पर क्या हुआ तो इस व्यक्ति का उत्प्रवास हो गया, ठीक है, इसका यहां पर क्या हो गया, उत्प्रवास हो गया, और यह यहां गया, तो यह क्या हो गया, यह क्या हो गया, नेक कोशन देखी, उसमें आपको पता चलेगा, आने को आप्रवास कहते है, उत्रवास जहां से गया और जहां पहुंचा वो क्या कहलाएगा, आप्रवास कहलाएगा, यही इसमें अंतर है, चलिए, नहीं कोशन देखिए, आंतरिक प्रवास किसे कहा जाता है, जब वेक्ति जो होता है, एक देश की सीमा के अंदर ही अपना करें, या कहें, एक देश की सीमा के अंदर ही अपना आवास से थंतरन करें, तो वो क्या कहलाएगा, आंतरिक प्रवास कहलाता है, नहीं कोशन देखिए, दो देशों के मद्दे होने वाले प्रवास को क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाएगा, वो कहलाएगा, अंतर राष् प्रवास कहलाता है। नहीं कोश्चन देखें। नेक कुशन देखिए, राइस्थान में सन 2011 की जंगर्णा की अनुचार किस जिले में सबसे कम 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 जंगर्णा की अनुचार किस जिले पॉइंट 6 पृतिशत से कम थी, यानि 2011 की जो जंगर्णा हुई थी उसमें भारत की औसथ जंशंख्या दर किती थी? 17.6 पृतिशत और रायस्थान के ऐसे आड़ जिले हैं जिनकी औसथ जंशंख्या व्रधी दर जो है, वो उससे भी कम रही, तो वो कौन से आड़ जिले हैं तो कौन से आड़ जिले हैं वो? जुन जुनू, पाली, बूंदी, चिताओडगर, सीकर, हनमानगर और टॉंग। ये वो आड़ जिले हैं जहां भारत की औसथ जंशंख्या दर जो की 17.6 पृतिशत रही थी 2011 की जंगर्णा में, उससे भी कम जंशंख्या व्रधी दर इन 8 जिनों की रही थी, चलिए, नएक क्वेशन देखिए, लिंगान उपात किसे कहा जाता है? लिंगान उपात किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? प्रती हजार पुरुसों पर इस्त्रियों की संख्या, जैसे कि मान लिजे एक हजार पुरुस हैं और उसी जगे पे मान लो 888 जो जन संक्या है केवल इस्त्रियों की हो तो वो क्या क्या लाएगा उसका लिंगानुपाद क्या लाएगा लिंगानुपाद क्या होगा 888 होगा ठीक है चलिए नेक्स देखिए भारत के किन राज्यों अत्वा केंद्र सासित प्रदेशों में इस्त्रियों की संक्या हैं एसे किन शासित देश है ज conception कि संखिया जादा है लेकिं कुछ ही जिलैस है जाने स्थ्रव की संखिया जादा है। और वो कौन कौन से है के exploring रहले फुद्यचेरी एक से जादा है और ख met ज़िए अ ऑस यहां पर सत्रौ की संखिया चांब है। Kollege पूरसों की संख्या बहुत ज्यादा है और स्तिरों की कम होती जा रही है नेक्ट देखिए राजिस्थान में सन 2011 की जणगर्णा की अनुसार लिंगानुपात क्या है? क्या था यहां पे 928 राजिस्थान पूरे स्टेट का जो आपका लिंगानुपात था यानि एक हजार पूर्णों के 928 इस्त्रियां हैं। पहले ये रेशो और भी कम था लेकिन अब धीरे-धीरे सुदर रहा है और ये अच्छी बात है। क्योंकि अगर यह लिंगानुपात कम होता जाता है यानि पुरसों प्रती हजार पुरसों के अगर इस्त्रियों की संक्या कम होती जाती है तो बहुत सारे हमारे एक तरीके से समाज का पतन होने लगता है इस्त्रियों के प्रती आक्रमक्ता और क्राइम्स बढ़ने लगते हैं जो कि हमारे लिफ समाज के लिए बहुत ही नुकसान दे चलिए, नैक कोशन देखिए, राजिस्थान में सन 2011 की जणगर्णा की अनुसार, छैवर से कम आयू के बच्चों में लिंगानुपाद क्या है, यानि इसका अर्थी यह है कि जब 2011 की जणगर्णा हुई थी, तब लिंगानुपाद मात्र 288 था और यह एक बुरे भविश्य का संकेत है, क्योंकि इस्त्रियों के अगर संक्या कम होने लगी, तो सामाजिक पतन स्टार्ट हो जाएगा और यह बहुत नुकसान दे होगा, यह जो ट्रपलेट का नंबर है, यह 6 वर्ष से कम आयू के बच्चो के उपर, मेल के उपर, मात्र 888 ही लड़कियां थी, यानि 1000 लड़के और 888 लड़कियां पैदा हुए, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है, नै कोशन देखिए, भारत सरकार द्वारा देश में महीला ससक्तिकर्ण यह बेटियों के अधिकारों को सुनिश्यत करने के जनवरी 2015 में देश में किस योजना को प्रारंप किया गया है, भारत सरकार द्वारा देश में महीला ससक्तिकर्ण यह बेटियों के अधिकारों को सुनिश्यत करने के लिए, जनवरी 2015 में देश में किस योजना को प्रारंप किया गया है, तो देखिए, इस योजना को बहु बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ कब की गई थी ये भी एक important बात है जनवरी 2015 में भारत सरकार द्वारा बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना लागू की गई थी बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्देशे क्या है बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्देशे क्या है बेटियों को सिक्षा द्वारा सामाजिक आर्थिक आधार पर आत्म निर्भर बनाना ये इस योजना का मुख्य उद्देशे है नाइक कोश्चन देखिए नाइक कोश्चन देखिए सरवादिक 2011 की जनगर्णा की अनुसार सरवादिक साक्षर्था वाला जिला कौन सा है तो कौन सा जिला है तो देखिए कोटा जिला है जहां पर सरवादिक साक्षर्था है छेतर प्रितिसत प्रितिसत साक्षर्था राजस्थान में सरवादिक 2011 की जनगर्णा की अनुसार दर् जंडगर्णा के नुशा सरवादिक पुरुष साक्षर्था वाला जिला कौन सा है। कौन सा है ये जुनजुरूं। जुनजुरूं में पुरुष साक्षर्था सरवादिक पाई गई है। देखे, 2011 की जर्णगर्णा में सरवादिक पुरुष साक्षर्ता जुन-जुन में दर्ज की गई है। ने कुशन देखे, राजिस्थान में सन 2011 की जर्णगर्णा के अनुसार सरवादिक इस्त्री साक्षर्ता वाले जिले के बारे में बात करें, तो वो कोटा है। कोटा के एंदर सर्वादिक साक्चरथा प्रतिसत्, कोटा के अंदर इस्ति शाक्चरता का प्रतिसत् दर्च किया गया है। राजिस्थान में शन्द 2011 की जन्गनथा के अनुसार सबसे कम साक्चरता वाला जिला कॉंसा है। अभी तक हमने क्या पढ़ा सबसे ज्यादा वाला और हम क्या पूछ रहे हैं सबसे कम साक्षर्था वाला सबसे ज्यादा साक्षर्था किस में थी आपके सबसे ज्यादा साक्षर्था कोटा में थी और इस तरी मियों में सबसे ज्यादा साक्षर्था भी कोटा के अंदर थी औ और सबसे ज्यादा पुरुस साक्षर्था जुन जुनों के अंदर थी और अब हम कर रहे हैं सबसे कम साक्षर्था वाले जिले की बार तो वो है जालोर, जालोर के अंदर सबसे कम साक्षर्था 54.9% मात्र है टोटल जो साक्षर्था है, सबसे कम साक्षर्था कहा है जालोर के अंदर, नेक कोशन देखिए, राजिस्थान में 2011 की जन्ट करना के अंदर सबसे कम पुरुस साक्षरता वाला जिला कौन सा है, पुरुस साक्षरता वाला जिला है, पृतापगड, सबसे कम सिछित पुरुस कहां पे हैं, पृतापगड के अंदर है, नेक कोशन देखिए, इस भारत में 2011 की जंगर्णा के अज़ार हिंदू धर्मावलम्यों की आबादी कितने प्रितिशती यानि हिंदू धर्म मानने वाले जो लोग हैं आपको पता है हमारा देद धर्म निरपेच्छ है इसलिए यहां सभी धर्म के लोग निवास करते हैं धर्म में प्रिक्ष का अर्थ क्या हुआ यहां पर किसी भी धर्म की उपेच्छा नहीं की जाती यहां सभी का सम्मान किया जाता है सभी धर्मों का इस वज़े से यहां सभी धर्म के लोग निवास करते हैं और यही कारण है कि यहां अलग-लग धर्म के आधार पर भी जंगर् अनुसार हिंदू धर्मावलंब्यों के आबादी कितने प्रितिसत थी भारत के अंदर वो थी 88.5 परसेंट यानि 88.5 प्रितिसत जो थे वो केवल हिंदू भारत के अंदर निवासित कर रहे हैं ने कोशन देखिए भारत में 2011 की जंडगंड़ना के अनुसार मुस्लिम धर्मावलंब्यों की आबादी कितने प्रितिसत थी तो वो थी 9.1 प्रितिसत ठीक है कितनी थी 9.1 प्रितिसत मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोग भारत में निवास कर रहे थे ने कोशन देखिए राजिस्थान की अधिकारिक भासा कौनसी है राजिस्थान की अधिकारिक भासा कौनसी है बहुत से लोग अलग अलग भासाओं को देते हैं कोई राजिस्थानी बोल देता है लेकिन एक्जेक्ली इसकी जो भासा है वो हिंदी ही है राजिस्थान की है आरे भासा परीवार का एक भासा समो ernst है जिसました principle कौनसी पूंची के घ्रीवार का एक समू है और यहां पर जो बोलिया बोली जाती है राजिस्ताने की वो कौनगे है, मारवाडी, नीवाडी, वागली, धूडाडी और सेखावटी, इसी तरह जो अन्य भासाएं हैं, जिसमें राजिस्तानी भासा का पुट नहीं है, वो कौनगे हैं भीली, मेवाती, गुजराती, उर्दू और ब निवास करती है। राजिस्थान में जन जाती आबादि किन जिलों में निवास करती है। कोशन है ये रिपीट भी हो चुका है एक बाद पेपर में तो इसको ध्यान रखेगा मैं राजितां में बात करेंगी धील गरसिया प ряд जै कर दियों अ Kingdom यहाँ पर अभी हम सहरिया के बारे में में भी बात करेंगी, भील, गरसिया, मीना और सहरिया जो हैं, यह राईस्थान की प्रमुक एकोशोतिया, इह दो इसे दो सेखिए वारत स्रॉकार द्वारा राईस्थान की एक बात्र जन जती जिसे आधिन जती हैं है। सामिल किया गया है भारस सरकार द्वारा राजिस्थान की एक मात्र जंजाती जिसे आदिम जंजाती सम्हों की सूची में सामिल किया गया है यह कोशन काफी इंपोर्टेंट है इस पाद ध्यान रखेगा और वो कौन सी है सहरिया भारस सरकार ने सहरिया जो जंजाती है राजि बारा जिले की सहाबाद वे किसंगंज तहसीलों में ये सरवादिक इनकी जनसंख्या मिलती है। अभी जानते हैं भील जन जाती प्रायस्थान की सबसे प्राचिन जन जातियों में सम्मिलत है। सहरिया सब्द की उत्पति किस भासा से है। जो कि आदिम जन जाती की तोर पर सम्मिलत की ये भारत सरकार के जारा है। तो सहरिया सब्द की उत्पति किस भासा से है। ये फार्सी भासा के सहर सब्द से है। इसका अर्थ क्या होता है। इसका अर्थ होता है जिसका प्राय क्या है जंगल या वन के निवासी। सहर का अर्थ क्या होता है जंगल या वन के निवासी। फार्सी भासा का सहर जो सब्द है जिससे सहरिया बना है। उसका अभी प्राय होता है, जंगल या 1 के निवासी, तो class 8 का chapter number 8, जो कि इस class का सबसे आखरी chapter है, तो चलिए start करते हैं हमीचा की तरह बिना देरी के साथ, फर्स्ट कुशन है, अंतराष्टिय परेटन दिवस कब मनाया जाता है, आपको पता है, 21 सितंबर को अंतराष्टिय परेटन दिवस मनाया जाता है, नेक कुशन देखी, राष्टिय परेटन दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको पता है, 25 जनवरी यानि कल मनाया गया था रा राजस्थान परेटन दिवस कब मनाया जाता है तो इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं ये 30 मार्च को मनाया जाता है नेक कुशन देखिए परेटक किसे कहा जाता है देखिए पारिभासिक रूप से यानि आपको हर चीज की डेफिनिशन पता होने चाहिए तो परेट किसे कहा जाता है परेटक वह विक्ति होता है जो किसी अन्य स्थान पर किसी भी कारण्मर्श चाये वह घुमने के लिए आया हो चाये वह वह व्यबसाइक किसी कारे के लिए य area . एसथाई also ुसके पर्ष्यात वाफिपनी जग्य लोड़ जाता है तो उसको क्या कहा जाता ह यो विक्ति जो किसी अन्य इस्थान पर कुछ समय के लिए एस्थाई रूप से रहता है तसपरचाद पुन्ह लोट जाता है परेटक कहलाता है नेक कुशन देखिए भारत में आने वाले कितने परेटक राइस्थान में परेटन का चैन करते हैं यह कुशन बहुत इंपोर्ट आते हैं तो उसमें से एक परेटक राइस्थान में आता है तो इसका समझ सकते हैं कि राइस्थान के लिए यह औध्यो कितना इंपोर्टेंट्स रखता है नेक कुशन देखिए विदेशी परेटकों को भारत की और आक्रसित करने के लिए कौन सा कारेक्रम तयार किया गया ह क्या कहते हैं उसको, उसको कहा गया है अतुल्य भारत, अतुल्य भारत नाम से एक कार्यकर्म चलाया जा रहा है, हमारी भारत सरकार के दोरा जो विदिसी परेटकों को भारत की और आपर सेत कर सके, नेक क्वेशन देखिए, राजिस्थान में परेटक को बढ़ावा देने के लिए राजिस्तान में परेटन विकास निगम की स्थापना की गई थी, वो किस वर्ष की गई, जिसको सौड में RTDC भी कहा जाता है, क्या है, 1989 में 1979 में इसकी स्थापना की गई थी, नेक कोश्चन देखिए राजिस्थान में परेटन को बढ़ावा देने के लिए कौन से नारे लगाए जाते हैं तो कौन-कौन से नारे हैं यह देखे देखे ये कुछ नारे तो ऐसे होते हैं जिनको जैसे साल के इस साल यह नारा प्रिफरेंस में रहेगा तो 1978 में ढोला मारू रहा था 1993 में और 2019 में भी जो अभी चल भी रहा है अभी तक चल रहा है पधारो महरे देश 2008 में रंगीलो राजिस्थान 2016 में जाने क्या दिख जावे और सुरंगा राजिस्थान राजिस्थान पधारी आधी जैसे नारे regular लगाये जाते ही चलिए नेक कोशन देखे राजिस्थान का परेटन का प्रतीक क्या है यह एक स्लोगन है जिसको कहा गया भारत का अतुल्य राज्य याना the incredible state of India ये राजिस्थान का परेटक का प्रतीक भी है और ये स्लोगन भी है भारत का अतुल्य राज्जे, the incredible state of India, नेक कोशन देखिए, नेक कोशन है आपका, परेटकों को सुविधा के लिए राजिस्थान को अलग-अलग परेटक मंदलों में बांट गया गया है, इनमें सबसे परेटक जो हैं, उनकी सुविधा के लिए राजिस्थान को अलग-अलग परेटक मंदलों में बांट गया, उसमें सबसे ज़्यादा जो परेटक आते हैं, वो किस मंदलों में आते हैं, उनका क्या-क्या नाम है, उनका नाम है जैपुर आमेर मंदल, मरू सर्केट और मेवा बांट जाता है, राजिस्थान के परेटक स्थलों को, सामाने तह कितने भागों में बांट जाता है, एतिहासिक, भोगौलिक और धार्मिक परेटन स्थलों में इनको बांट जाता है, तो चलिए, नेक्स देखिए, प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्थल काली बंगा वे पीली बंगा राजिस्थान के किस जिले में इस्थित है देखी ये काली बंगा के बारे में आपने बहुत सुना होगा और पीली बंगा भी है तो ये किस जिले में इस्थित है? राजस्थान के किस जिले में इस्थित है? ये इस्थित है हनुमान गड़ के अंदर. कहां पर हनुमान गड़ के अंदर? नेक कुशन देखिए. पिरसिद एतिहासिक परेटन इस्थाल आहड राजस्थान के किस जिले में इस्थित है? तो य जिले में इस्थित है जो प्रिसिद बैराट आप जानते हैं जिसको आपने इतियास में बहुत पढ़ा है राइस्थान की किस जिले में इस्थित है ये ये जैपूर में इस्थित है नेक कुशन देखिए प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्थल गनेश्वर राइस्थान के कि प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्तल हावा महल, आमेर का किला और जनतर मानता राजसान के किस जिले में इस्तित है? प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्तल कुंबल गड़ का किला राजसान के किस जिले में इस्तित है? प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्तल सजन गड़ का किला राजसान के किस जिले में इस्तित है? प्रिसिद एतिहासिक परेटन इस्तल सोनार गड़ का किला राजसान के किस जिले में इस्तित है? तो यह कहाँ पर है? यह जैसल मेर के अंदर इस्तित है. इनके आप नॉट्स बना लिजे. बैस्त है कि एक पेज उठाईए और इनको इनके प्लेज के हिसाब से इनको मेंशन कर लिजे उस्तित पर तो आपको ज़्यादा आसानी से याद हो पाएगा. नेक कोशन देखें. जैसामन, फतेसागर, पिछोला, उदैसागर, आदी जो जीले हैं और सिल्प ग्राम किस राइस्तान के जिले में इस्तित है? यह है उदैपूर के अंदर. आपको पता है यह जीलों की नगरी कहा जाता है उदैपूर? वो क्यों कहा जाता हूँ? ऐसे ही नेक कोशन देखें. प्रिसिद नक्की जील राइस्तान के किस जिले में इस्तित है? प्रिसिद नक्की जील है वो राइस्तान के किस जिले में इस्तित है? तो वो है आपके सिरोही के अंदर. प्रिसिद नक्की जील जो है राइस्तान के सिरोही जिले में है. नेक कोशन देखिए, पूछा नहुंत, पूछा नहीं जाता है, इसलिए राज वो कभी तकनीक अर्ट हो तु एक्षा दिमाख मिल्कुल मतलगा है, राज नहीं चूछन देखे, चूलिया और मेनाल जल प्रपात राजस्थान के किस जिले में इस्थित है राजस्थान के किस जिले में इस्थित है नेक कोशन देखिए, सरिस्का राष्ट्रे उद्धान राईसान के किस जिले में इस्तित है, तो यह है बिना मात्रा का सहर यानि अलवर, सरिस्का राष्ट्रे उद्धान कहा इस्तित है, अलवर के अंदर इस्तित है, नेक कोशन देखिए, केवला देव घना राष्ट्रे पक अगला कुस्छन देखिए. राष्ट्य मरूद्ध्यान राष्ट्यान के किस जिले में है यह जैसल मेर और बार्ड मेर मेर में है मरू का मतलब क्या है रेगिस्थान है ना रेगिस्थान से समय देत होता है ना मरू तो मरू अध्यान जो है कहां पर होगा जाए, सलमेर वाड़ वेड जैसे एरिया में हो सकता है, नहीं कुशन देखिए, चंबल नदी के किनारे चंबल अभ्यारन में किन जीवों को सनरक्षन दिया गया है, यह बहुत इंपोर्टन कुशन है, चंबल नदी के किनारे जो चंब जीवों को सनरक्षन दिया है, वहाँ पर मगरमच्छों और घडियालों को सनरक्षन यह बनाया गया है, क्या है, यहाँ पर मगरमच्छों और घडियालों है तो सनरक्षन दिया गया है, इस्थापत्यकला किसे कहा जाता है, इस्थापत्यकला आपने बहुत जगे पड़ा ह होगा है ना तो इस्थापत्यकला कहा किसे जाता है क्या होता है वो भवन निर्मान की जो कला होती है उसको इस्थापत्यकला कहा जाता है ने कोशन देखी राइस्थान राज्य के किस जिले में ब्रह्मा का मंदिर इस्थित है आपको पता है कि ब्रह्मा का मंदिर ये केवल औ राइस्थान राज्ये के किस जिले में ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती की दरगाह इस्तित है। कहां पे है ये? ये अजमेर में हैं, हम सभी जानते हैं। चलिए, एक कोशन देखिए। राइस्थान राज्ये के किस जिले में कोलायत इस्तित है। राइस्थान राज्ये के किस जिले में रामदेवरा इस्तित है। रामदेवरा के मंदिर आप बहुत सुनते होंगे। तो राजस्तान के किस जिले में है ये ये जैसल मेर में हम सभी जानते हैं इस बात को राम देवरा जो का मंदिर है वो कहां पर है जैसल मेर के अंदर है नेक कोशन देखिए राजस्तान राज्य के किस जिले में नातदारा में इस्तित स्रीनाज जी का मंदिर इस्तित है नातुदारा में है, श्रीनाजी का मंदिर ये नातुदारा है, या फिर श्रीनाजी का मंदिर वो किस जिले के अंदर आता है, ये किस जिले में है, ये राजसमन के अंदर है, राजस्थान के राजस्थान जिले के अंदर ये आता है, नेक कोशन देखी, राजस्थान, राजस राइस्थान राज्य के किस जिले में गोविन देव जी का मंदर इस्थित है तो इससे तो हम निशित रुप से चीर परीचित है यह जैपूर के अंदर है नो गोविन देव जी का मंदर का है जैपूर के अंदर है नेक कुशन देखिए राइस्थान राज्य के किस जिले में क वो कहां पर इस्थित है, यह देशनों कहां पर है, या यह करणी माता कहां की है, तो यह कहां पर है, बीकानेर के अंदर है यह, जो देशनों कवाली करणी माता है, या फिर करणी माता, देशनों का जो मंदिर है, वो कहां पर है, बीकानेर में इस्थित है, ने कोशन देखिए श्री महवीर जी का मंदिर राइस्थान के किस जिले में इस्तित है तो यह किस जिले में है यह सवाई माधोपुर में है कहाँ पर है यह सवाई माधोपुर में है यह नएक कुश्चन देखी तुरुपरा सुंदरी का मंदिर राइस्थान के किस जिले में इस्थित है तुरुपरा सुंदरी आपने बहुत सुना होगा तुरुपरा सुंदरी का जो मंदिर है जो देवी का जो मंदिर है वो राइस्थान के किस जिले में इस्थित है ये कहां पे है ये बासवाड़ा के अंदר इस्तित है बासबाड़ में तुरुप्रासुंद्री का मंदिर है नैंक क्योंष्जियन देखिए रिशब्देव रनक पूर और देलवड़ा क्या है, यह जैन बंदिर है Risabhdeev, रनक पूर और देलवड़ा किसंके लिए फेमस है जैन मंदिर और यह सन के किस जिले में इस्थित है यह है क्रम से उदयपूर में रिशब देव का मंदिर है पाली के अंदर रणकपूर का है और देलवाडा मंदिर कहां पे है शिरोही के अंदर इस्थित है रिशब देव उदयपूर में है रणकपूर जो है पाली के अंदर है देलवाड परेतन कर इंदर सचित हैं कूश को फराज्य को सारूपर्थम उध्यूप का कब दिया गया है यह नी तो निया गया था और किश की स्टाइब का उध्यूप मनाटफह सीवा उध्यूप की तरपर इसको माना जाता है उद्ध्योग जो परेटन जो है उसको सेवा उद्ध्योग के तोर पर माना जाता है और ये 1989 में उद्ध्योग की उद्ध्योग माना गया उससे पहले ये जस एक नॉर्मल कारे था जिसको उद्ध्योग में समलित नहीं किया जाता था लेकिन तब 1989 से उसक सेहरों में देखा भी होगा यह आती भी है बहुत जगे इसका रूट है तो कहां पर क्या नाम है इस गाड़ी का इसका नाम है रायल राइस्थान ओन वील्स यह बहुत ही सांदर गाड़ी है और इसके अंदर बहुत सारी फैसिलेटीज हैं तो यह किसके लिए है यह मुस्ली परेटकों के लिए या उनको आकरसित करने के लिए चलाई गई है नहीं क्यूश्चन देखी रायल राइस्थान ओन वील्स ट्रेंड कहां से प्राइरम होती है कहां से होती है यह प्राइरम यह दिल्ली से स्टार्ट होती है दिल्ली से प्राइरम होकर राइस्थान में फिर परिवहन किसे कहा जाता है, एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक मानव वस्तूओं विचारों के आदान प्रदान को याद रखना, हम लोग क्या सोचने हैं, केवल हमारे आवगमन को ही परिवहन का बाद्यम जो होता है उसको परिवेहन मानते है, जो हमारा माध्यम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, हम क्या है कि हम हो या फिर कोई वस्तू हो, या फिर विचार हो, उनस सभी का आदान परदान क्या कहलाता है, left question देखी, Pipe परिवेहन का उप्योग किसे तु किया जाता है, पाइप परिवहन का उप्योग किसे तू किया जाता है तो किसे तू किया जाता है देखे तरल और गैसी पड़स्तों के आदान परिदान ही तू पाइप लाई ने बिचा दी जाती है आपके घर में जो पानी आता है नल्म से जो पानी आता है वो भी पाइप परिवहन का ही ज जो गरेलू gas है, LPG gas है, पैटॉल वगेर है, इन सारी चीजों के लिए इसका यूज किया जाता है, नेक क्योशन देखें, राजिस्थान रोड विजन दो हजार पचीश के क्या उद्देश हैं, राजिस्थान रोड विजन दो हजार पचीश का एक उद्देश रखा है, राजिस्थान में किस प्रकार का परिवेहन सरवाधिक विखिशित है, तो देखें, यहाँ पर जो सरवाधिक विखिशित है, वो सड़क परिवेहन है, यहाँ पर और सबसे कम विखिशित अगर देखा जाए, तो जल परिवेहन है, क्योंकि यहाँ पर नहीं तो इस समुद्र सीमा इससे लग रही है, नहीं यहाँ कोई नदिया है, सदावाहीन है, यहाँ जो नदिया है, वो मौसम के इसाब से सूप जाती है, बहुत कम ऐसा है जो सदा नीरा है, हमीशा जहां पानी रहता है, ऐसी नगिया है बहुत कम है, तो यहां जहाज भी चलाना संभव नहीं है, तो सबसे कम विक्सित कौन सा है, जल परिवेन हैं जिसको ना के बराबर विक्सित कहा जा सकता है, या फिर कहें कि विक्सित ही नहीं है, और सडक करत किया जाता है तो देखिए राजितान में जो सडकें हैं वो मुख्यता है चार भागों वर्गी करत किया जाते है राष्टे राजमार्क यानि नेशनल हाईवे आपके है ना राजी राजमार्क यानि स्टेट हाईवे आपके डिस्टिक्स रोड्स जिला सडकें जो होती है और ग्रामीन सड़कें, जो गाउं से, गाउं को मिलाती हैं वो सड़कें, ग्रामीन सड़कें हैं, इस तरह ये मुख्यते चार भागों में डिवाइड किया है, राज्टे राजमार्क, राज्जीय राजमार्क, जिला सड़कें और ग्रामीन सड़कें, चलिए, नाइक क्वे यानि नेशनल हाईवे आठ राश्टी राजमार्क आठ जो कहां से कहां तक जाता है दिली से मुंबई तक और यह मेट्रोपलटिन शिटीज को जोड़ता है तो डेफिनेटली यह बहुत व्यस्तम ही नहीं है यह काफी इंपोर्टेंट राजमार्क भी है नेशनल हाईवे भी किस्योजना के तहत् विभिन गाउओं को सडकों से जोड दिया गया है और अभी काम चालू भी है चल भी रहा है कौंची है यह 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 यहुजना पृदानमंत्रियंहामीनचडक यहाँ प्रिधानमंति ग्रामिन शड़क योजना के तहत गाउं को सड़कों से जोड़ा जा रहा है और उनको मुख्य सड़कों से जोड़ा जा रहा है तो यह क्या है यह किसके अंतर किस योजना के तहत किया जा रहा है यह प्रिधानमंति ग्रामिन शड़क योजना के तहत किया जा यहां पाकिस्तान से जो भारत की जो टच होती है वो सीमावरती छेत्र है तो वहाँ पर क्या है राष्टी राजमार्क 15 है जो काफी लंबा भी है सबसे लंबा राष्टी राजमार कौन सा राष्टी में नेक क्यूशन देखिए यह कौशन व्यापार के तो पर देखा जाए तो बहुत जदा इंपोर्टेंट होता है इसलिए यह कौशन बार बार आता भी है तो इसको भीयाद रखेगा एनेस 14 और 15 राश्री राजवान 14 और 15 जो हैं वो राइस्थान को directly कांडला बंदर का जो है गुजरात का वहां से जोड़ते हैं नेक कोशन देखें भारत सरकार द्वारा घोसित भारत माला पर योजना किस से सम्मदित है ये कोशन काफी important है इसके आने की काफी संभावना है तो इसका रहाद रखेगा भारत सरकार द्वारा घोसित जो भारत माला पर योजना है वो किस से सम्मदित है वो है सडकों के विका से संबंदित योजना है ने कोशचें दीए भारत माला परिजना के तहित कहां चट के बनाने की योजना है बाद माला परिजना असम, अरणाचल प्रदेश, मनिपूर, मिजोरम, यह जब जो सीमावर्ती राजे हैं, जहां से अंतराष्टी सीमा मुख्यता लग रही है, वहाँ पर यह भारत माला परयोजना, वहाँ पर सड़के निर्मान करके इसको बनाया जा रहा है, यह पर इसके तहत यह योजना है, ने कुशन देखिए, भारत माला परयोजना के तहट कितना हिसा राजिस्तान से होकर गुजड़ेगा, तो देखिए काफी बड़ा हिस्सा है, यह करिंद्पंदरे सो केलोमीटर का है, राजिस्तान में जो अंतराष्टी सीमावर्ती चेतर है, जहांसे अपने पाकिस्तान से होता है अपना भारत वहां पर यह सीमावर्थी छेत्र में इसका निर्मान किया जाना है तो यहां पर राइस्थानी राइस्थान के अंदर लगभग पंद्रह सो क्लूमीटर की सड़क बनाना टैह हुआ है नेक कोशन देखें भारत में पहली रेल कब वे कहां चलाई गई थी भारत में पहली रेल कब वे कहां चलाई गई थी तो ये 1823 में महराष्ट के मुंबई एवं थाने के मद्ध है जो भारत की जो पहली रेल है जब अंग्रेजों की गौर्मेंट थी तब ये चलाई गई थी 1823 में महराष्ट के मुंबई एवं थाने के मद्ध है है ना चलिए ने कोशन देखिए राजिस्थान में पहली रेल कब वे कहां चलाए गई थी राजिस्थान में वो कौन से थी भारत में यह कहां कि है राजिस्थान में राजिस्थान में पहली रेल कब वे कहां चलाए गई थी तो यह आपका 1874 जो बांधी कुई है बांधी कोई जो station है दौसा के अंदर आता है यह वहाँ चलाए गई थी बांधी कोई से आगरा फोर्ट के लिए यह चलाए गई थी नेक कोईशन देखिए राइस्थान में रेल मार्ग की लगभग कितनी लंबाई है राइस्थान में जो रेल मार्ग जो बिचा हुआ है वो लगभग कितनी लंबाई पर भैला हुआ है तो वो है 6000 किलोमेटर राइस्थान में जो रेल मार्ग है वो करिबन 6000 किलोमेटर तो राजिस्थान किस मंडल का है ये राजिस्थान है उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का हिसा है राजिस्थान उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल के अंदर गत आता है और इसका जो मुख्याले है उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का वो कहां पर है वो है आपका जैपूर के केंदर है नय ककोई पूर राहिष्थान में रेल परीवें का सबसे बड़ा केंदर कौन सा है तो कौन सा है ये जैपूर जैपूर आपको पता है इसका मुख्यायले भी है मंदल का तो निशित तो पर ये काफी साभाविक राद हैं इस अब सबसे बड़ा केंदर भी कौन सा होगा, जैपूर ही होगा तो रायστहर में रेल परिवयन का सबसे बड़ा केंदर कौन सा है जैपूर है , data मै rating कोशन है मैट्रो रेल किसे कहा जाता है, मैट्रो रेल हमने सभी जानते है दिली में भी चली है, जैपूर के century हुई है तो यह action में है कि मेट्रो रेल कहा किसे जाता है महानगरों में इस्थानिय परिवयन के लिए उप्योगी रेल यानि जो बड़े सेहर हैं उसमें जो इस्थानिय रूप से मलब सेहर के अंदर या सेहर के आजपास के जो छेतर हैं वहाँ पर जब हम परिवेन के लिए ट्रेन का उप्योग करते हैं तो वो क्या कहलाती है वो मेट्रो रेल कहलाती है और जैपूर में 15 जून 2015 को ये प्रारम हुई थी है ना चले नेक क्वेश्चन देखे राइस्थान का प्रिथम वे वेस्थतम अंतरराष्टी हवाई एड़ कहां इस्थित है तो देखे वो है जैपूर के सांगानेर में जैपूर के सांगानेर में जो अंतराष्टी हवाई एड़ा है वो राइस्थान का पहला और सबसे वेस्थतम अंतराष्टी हवाई एड़ा है नेक क्वेश्चन देखे महाराना प्रताप हवाई एड़ा कहां तो इसे के साथ आपका होती है यह एक चैप्टर भी समाब, आपकी एक क्लास भी होती है यहाँ पे समाब, तो मिलते हैं next class, next chapter और next वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you झाल झाल